Hello dear students, a very welcome back in Desi Kaksha। और आप लोग कैसे हैं डियर? I hope आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे, है ना डियर? तो यार आज चूँकि संडे था, यानी कि आज जब ये वीडियो अपलोड हो गई और आपके पास पहुंच गई है तो आपके पास तो मंडे हो चुका है, क्योंकि ये वीडियो रात में अपलोड की जाएगी। तो बेसिकली ये वीडियो मैं आपके लिए संडे को ही शूट कर रहा हूँ। तो चूँकि आज हम लोगों ने सेकेंड मॉक टेस्ट दिया है और उस सेकेंड मॉक टेस्ट में किसके नंबर कैसे आए हैं डियर, आप लोग अपनी कॉपियां स्वयं चेक कर सकते हैं। वो बच्चे जो Navodaya academy मेन सेंटर से दूर हैं और ऑनलाइन मुझे कनेक्ट करते हैं, वो सारे बच्चे डिस्क्रिप्शन में ये पेपर आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करने के बाद आप बहुत ही ईमानदारी से उस पेपर को सॉल्व करें। पेपर को सॉल्व करने के बाद आप आइएगा पुनः वापस और सॉल्यूशन देखिएगा। ओके बच्चा पार्टी, तो चलो फटाफट से डियर हम लोग क्या करते हैं, सॉल्यूशन की बात करना स्टार्ट कर देते हैं। ओके डियर, चलो तो सबसे पहला सबसे पहला पोर्शन हम लोग उठा रहे हैं my dear, मानसिक योग्यता का, यानी मेंटल एबिलिटी का। और उसमें जो सबसे पहली रीजनिंग है वो लोग हम, है ना, वो हम लोग सबसे पहला खंड ले रहे हैं और देखते हैं कि क्या कहता है। प्रत्येक प्रश्न में चार आकृतियां ए, बी, सी और डी दर्शाई गई हैं। इन चार आकृतियों में से तीन आकृतियां किसी विधि से एक समान हैं, जबकि एक आकृति अन्य से भिन्न है। भिन्न आकृति का चयन कीजिए। वही जो मैंने अभी आपको सिखाया है एक दिन पहले, यानी कि ऑड मैन आउट, आपको फाइंड आउट करना है कि कौन सी सबसे अलग है। ओके डियर, तो चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं अब पहली रीजनिंग। ओके चलो आओ, सबसे पहली रीजनिंग आपकी स्क्रीन पे आ गई है डियर। आप सबसे पहले इसको देखिए बहुत ही ध्यान से, और ध्यान से देखने के बाद आप हमें बताइए कि इसमें से कौन सी रीजनिंग बिल्कुल सबसे भिन्न है। ओके डियर, अब जैसे ही आपके सामने ये रीजनिंग आती है, अब आपके दिमाग में क्या चल रहा है जल्दी से बताइए कि इन चारों में से सबसे भिन्न कौन सी है। तो मेरे ख्याल से आपने इसका आंसर निकाल लिया और आपका आंसर क्या आ रहा है चलिए देखते हैं कि क्या आपका आंसर मेरे आंसर से मैच कर रहा है या नहीं। इसमें डियर अब आप देखिए, पहला वाला जो है वो सारी की सारी स्ट्रेट लाइन से मिलके बनी है, यानी सीधी रेखा से मिलके बनी है। बी वाला भी बिल्कुल सीधी रेखा से मिलके बना है और डी वाला भी सीधी रेखा से ही मिलके बना हुआ है। लेकिन ज़रा ध्यान से सी वाले में देखिए तो सी वाले में आपको ये देखिए, ये ये देखिए, ये कर्व रेखाएं भी आपको मिल रही हैं। इसका मतलब इसमें जो सबसे अलग है my dear वो है आपका सी वाला ऑप्शन। ओके डियर, हाँ तो बिल्कुल थोड़ा सा टफ तो होगा, लेकिन यही चीज़ आपको बहुत ही आगे ले जाएगा my dear. चलो कम ऑन जल्दी से अब आ जाओ आप सेकंड नंबर पे, और सेकंड नंबर के क्वेश्चन को देखिए और बताइए कि क्या इसमें सही है। ओके, चलो जल्दी से। तो आप देख रहे होंगे कि यार तीन रेखाएं हैं और तीनों में से एक जो है वो सबको काट रही है। वही सिचुएशन इसमें भी है, वही सिचुएशन इसमें भी है, वही सिचुएशन इसमें भी है, लेकिन जो सबसे अलग आपको दिख रही है डियर, वो आपको दिख रही है डी वाला। ओके, तो मेरे ख्याल से सेकंड ऑप्शन आपको बिल्कुल करेक्ट लग रहा होगा। आइए बात करते हैं अब हम लोग थर्ड वाले रीजनिंग की। ओके, आओ। हाँ डियर, तो थर्ड वाली रीजनिंग को आप देख के कैसे बताएंगे कि भैया कौन सी इसमें सही है। चलो, यही चीज़ होता है कभी-कभी जब आपका टफ पेपर आ जाता है ना, तब मज़ा आ जाता है, मज़ा आ जाता है, मतलब मज़ा आ जाता है। अब यहाँ पे आप जब थर्ड को बहुत ध्यान से देख रहे होंगे my dear, ध्यान से देखिएगा, इन पे जब आप डायगनली देखिए, यहाँ ये तीनों एक जैसी हैं, ये तीनों एक जैसी हैं, ये तीनों एक जैसी हैं, लेकिन ज़रा इसमें देखिएगा my dear, इसमें ये तीनों एक जैसी बिल्कुल भी नहीं है। इसका मतलब डी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बहुत बारीकी से देखना होता है। कभी-कभी लोगों को लगता है ना यार नवोदय की परीक्षा तो बड़ी आसान होती है, सो लल्लू छाप बच्चा भी जाके दे सकता है। नहीं दे सकता भाई, फेल हो जाएगा, हम बता दे रहे हैं। अब देख रहे हैं ये चार की चारों आकृतियाँ अपने आप में बहुत ही ज़बरदस्त टाइप की रीजनिंग है डियर, बहुत ही ज़बरदस्त टाइप की। इसीलिए मैं कहता हूँ कि रीजनिंग वाले पोर्शन पे बहुत ध्यान देना है। चलो अब हम लोग लेते हैं अपना question number four. Question number four को ध्यान से देखो डियर, और आप सबसे पहले अपना दिमाग लगाओ, फिर हम लोग देखते हैं कि रियल आंसर कौन सा है। ओके, चलो चलो, तो मेरे ख्याल से आपने डियर अपना दिमाग पूरा लगाया होगा और आपके सामने आंसर आया होगा कौन सा। हाँ चलो देखो, अब देखो यहाँ पे देखो, जैसी ये है वैसे ही ये है। इसमें देखो जैसे ये है वैसे ही ये है, जैसे ये है वैसे ही ये है, यानी कि कहीं ना कहीं से एक तरीके की वो प्रतिबिंब बन रही है बगल वाले की। लेकिन बी वाले को देखिएगा डियर, इसमें सब कुछ बिल्कुल अलग-अलग है। तो इस तरीके से हम ये कह सकते हैं कि इसमें बी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। ओके डियर, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये चार के चारों क्वेश्चन, यानी पहले में आपने सी, उसके बाद दूसरे में आपका डी, और तीसरे में भी आपका डी, और चौथे में आपका बी बिल्कुल करेक्ट है। अगर जिन बच्चों ने ये ऑप्शंस करेक्ट किए हैं वो अपना चार में चार सही मान सकते हैं। ओके, अब आ जाइए हम लोग लेते हैं अपनी नेक्स्ट टाइप की रीजनिंग, वो है निर्देश। अब देखिए प्रश्न पाँच से आठ तक में हमें क्या करना है, बहुत ध्यान से देखिएगा बच्चा पार्टी, बहुत ध्यान से देखिए। प्रत्येक प्रश्न में एक प्रश्न चिन्ह, प्रश्न आकृति दी गई है तथा ए, बी, सी और डी से चिन्हित चार उत्तर आकृतियां दी गई हैं। उत्तर आकृतियों में से प्रश्न आकृति के समरूप आकृति को चुनिए, यानी कि आपको क्या करना है, आपको समान आकृति चुनना है। यानी this is one of the simplest reasoning. Okay dear, आप इसको ये कह सकते हो कि ये सबसे सिंपल वाली रीजनिंग होती है। आओ जल्दी से, अब इसको तो आप फटाफट कर सकते हो यार। चलो आप बताओ, पहले पहले बताओ कि फिफ्थ में कौन सा सही होगा। तो भाई फिफ्थ में देखो, पहली बात तो ये सारा का सारा ये एरो अंदर की तरफ है, अंदर की तरफ, अंदर अंदर, यहाँ देखो बाहर की तरफ, इसको ख़त्म करो पहले। यहाँ पे देखो ये भी बाहर की तरफ, इसको भी ख़त्म करो, ये भी बाहर की तरफ, यानी आपका कौन सा ऑप्शन मिल गया, आपका बी ऑप्शन मिल गया। ओके चलो हाँ, तो ये बहुत सिंपल है, तो इसमें बहुत ज़्यादा टाइम हम लोग नहीं लेंगे। अब आ जाओ आप सिक्स नंबर पे आ जाओ डियर, सिक्स नंबर पे आ जाओ। अब सिक्स नंबर पे आप जैसे ही आते हो my dear, आप देख रहे होगे, आप क्या देख रहे हैं, आप ये देख रहे हैं कि भैया ऐसा कौन सा है, ऐसा कौन सा है। तो ज़रा देखो पहले ऊपर चाहिए और नीचे, तो देखो ये यहाँ पे ऐसा नहीं है, इसको गलत काटो। यहाँ पे देखो ये पहला वाला ही गलत है, उसके बाद यहाँ पे देखो ये लास्ट वाला यहाँ पे ये भी गलत, तो ए वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट दिख रहा है। ओके, तो इस तरीके से हम लोग फटाफट से कर सकते हैं। चलो आ जाओ, अब हम लोग चलते हैं सेवन नंबर पे। सेवन नंबर पे चूँकि मैं इसको टैबलेट में करवा रहा हूँ तो इसलिए हो सकता है डियर कि आपको थोड़ा सा दिक्कत हो, वैसे दिक्कत तो नहीं होगी क्योंकि आपके सामने सारी की सारी आकृति बिल्कुल ठीक ठीक आ रही है। ओके चलो आ जाओ सेवन नंबर रीजनिंग को देखिए और सेवन नंबर रीजनिंग को हमें ये बताइए कि कौन सी रीजनिंग बिल्कुल करेक्ट है। ओके चलो अब देखो सबसे पहले तो क्या किया करो ना, ये किया करो कि भैया ये तो गलत है, देख रहे हो। उसके बाद आप बी वाले को देखो और सी वाले को देखो, सी वाला, सी वाला ए ये इसको देखो, ये ऐसा है, ये भी गलत है। ये देखो यहाँ पे देखो, इसको, इसको बहुत ध्यान से देखो, ये इसकी वजह से गलत हो गया, बचा क्या, बचा आपका बी, तो बी आपका सही हो गया। ओके बहुत अच्छे, चलो आ जाओ एट्थ में आ जाओ। एट्थ में फटाफट से बता दो, एट्थ में फटाफट से बता दो कौन सी आकृति सही है, एट्थ में जल्दी से बताओ। अब एट्थ में सबसे पहली बात तो यही है कि यहाँ पे ये कॉर्नर निकला हुआ, इसका मतलब ये गलत हो गया। उसके बाद ये देखो ये टोटी की वजह से ये गलत हो गया। उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो जल्दी से, यहाँ पे बीच में डार्क नहीं है इसलिए ये गलत हो गया। सबसे करेक्ट आपका एट में डी हो गया। ओके तो इस तरीके से ये एक से लेकर आठ तक की रीजनिंग्स आपके बिल्कुल ज़बरदस्त हुई होगी। अब आइए डियर हम लोग लेते हैं नेक्स्ट टाइप की रीजनिंग जो है आपकी नौ से बारह। नौ से बारह प्रत्येक प्रश्न में एक प्रश्न आकृति दी गई है जिसका एक भाग लुप्त दर्शाया गया है। प्रत्येक प्रश्न की उत्तर आकृति ए, बी, सी और डी पर गौर करें तथा उस उत्तर आकृति का पता लगाएं जिसको बिना दिशा परिवर्तन के प्रश्न आकृति का पैटर्न पूरा करने के लिए प्रश्न आकृति के लुप्त भाग में बिठाया जा सके। बहुत अच्छे, आ जाओ जल्दी से, अब फटाफट से बता दो नाइन में कौन सा रहेगा, नाइन नंबर में कौन सा रहेगा, फटाफट से बता दो बच्चे।
बिना दिशा परिवर्तन के इसका मतलब ये तो तुरंत गलत हो गया भैया, ये इस कॉर्नर से नहीं जाएगा, ये भी गलत हो गया, ये तो तुरंत गलत ही हो गया, इसका मतलब आपका बी वाला ऑप्शन फटाफट से। यानी कभी-कभी ऐसा होता है ना कि कुछ रीजनिंग्स इतनी आसान होती है डियर कि भाई उसमें फिर कुछ कहना ही नहीं है, कुछ कहना ही नहीं। अब यहाँ पे देखो टेन नंबर में, टेन नंबर में हमें देखना है कि भाई कौन सा सही है। अब इसको ध्यान से देख लो क्योंकि इसका जो आंसर वाला पार्ट है, अब जैसे देखो ये क्या है, ये ऐसे था, फिर ये ऐसे पैटर्न में हो गया, ये ऐसे पैटर्न में हो गया, तो इसका मतलब अब की बार कैसा होना चाहिए डियर, इसका मतलब अब की बार कैसा होना चाहिए, अब की बार ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बताइए। अगर ऐसा होना चाहिए, आइए देखते हैं, आप बताइए कि कौन सा रीजनिंग सही होगा। आ जाइए, ए ये, ये है आपकी, यहाँ पे आइए, चलिए तो इसका मतलब आपका बी वाला ऑप्शन सही होगा। ओके, यानी बी वाला आपका बिल्कुल सही होगा। अब आ जाइए आप question number eleven, question number eleven को देखिए my dear, question number eleven आपके सामने है। क्वेश्चन नंबर 11 को ध्यान से देखिए, सारी की सारी चीज़ें इसी साइड में होना चाहिए, इसका मतलब ये तो बिल्कुल गलत है। ओके, और, और साथ में ये वाला भी बिल्कुल गलत है। अब इन दोनों में से आपका सही हो सकता है। अब 11 में ध्यान से देखिएगा, 11 में आप ध्यान से देखिए तो आप क्या कहोगे, कहोगे भैया यहाँ पे तो ऐसा होना चाहिए यार, इसका मतलब ये भी गलत हो गया, आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो गया। ओके, चलो अब आ जाओ आप question number twelve, question number twelve में आ जाओ डियर। क्वेश्चन नंबर 12 आपके सामने है और क्वेश्चन नंबर 12 में अब आप देखो, ध्यान से देखो, ये दूर दूर है भैया, कतई नहीं होगा, ये बहुत पास पास है, बिल्कुल भी नहीं होगा। ओके, तो दो तो हम लोगों ने रिजेक्ट कर दिया, बचा कौन सा, इनको भी हटा दो क्योंकि ये कॉर्नर से हैं, तो इसमें आपका सी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, आपका सी हो जाएगा। तो कभी-कभी रीजनिंग्स इतनी आसान हो जाती है कि हमें हमारी टाइम की भी बचत हो जाती है और हमें मज़ा भी आ जाता है। चलो अब आ जाओ आगे की रीजनिंग के बारे में बात करेंगे हम लोग, कहाँ से कहाँ तक। सबसे पहले निर्देश आप पढ़िए, प्रश्न 13 से 16 तक के लिए क्या इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं डियर, आओ फटाफट से देख लें। प्रत्येक प्रश्न में प्रश्न आकृति दर्शाई गई है तथा चौथी आकृति के लिए एक स्थान छोड़ा गया है। प्रश्न आकृति श्रेणी क्रम में है। श्रेणी क्रम को पूरा करने के लिए प्रश्न के बाद उपलब्ध उत्तर आकृतियों में से एक आकृति का चयन करें जिसे प्रश्न आकृति के खाली स्थान में प्रतिस्थापित किया जा सके। यानी आपको ये बताना है कि नेक्स्ट कौन सी रीजनिंग होगी जिसको यहाँ पे फिलअप किया जा सके। ओके डियर, चलो बहुत ही बढ़िया रीजनिंग है, बहुत ही बढ़िया मॉडल पेपर था ये डियर आपके लिए जो मैंने सेलेक्ट किया था, बहुत ही ज़बरदस्त था। चलो आ जाओ, अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 13 पे डियर। क्वेश्चन नंबर 13 में आप क्या कहेंगे ये बताइए। चलिए अब आप जरा सा अगर आप ध्यान दे रहे हो तो आप ये देख रहे होंगे कि ये पूरा का पूरा पोर्शन जो है वो 45 डिग्री।
है ना, चेंज हो गया। फिर ये इस कॉर्नर पे था, फिर ये इस कॉर्नर पे चेंज हो गया। इसका मतलब अब की बार होगा कि ये वाला इस कॉर्नर पे आएगा, है ना। जब ये वाला इस कॉर्नर पे आएगा तो क्या पहला होगा, क्या पहला होगा? बिल्कुल सवाल ही नहीं उठता। हाँ, बी वाला ऑप्शन कुछ हद तक अभी हम लोग सही वाले कैटेगरी में रखेंगे, लेकिन लेकिन एक चीज़ और याद ध्यान दीजिएगा, एक चीज़ और ध्यान दीजिएगा कि जहाँ पे ये चीज़ आपकी मिल मैच कर रही है, जहाँ पे ये चीज़ मैच कर रही है, वहीं पे वहीं पे वहीं पे वहीं पे बहुत ध्यान से देखिएगा कि हाँ, इसमें थोड़ा सा दिक्कत आ गई होगी बच्चों को, क्योंकि बी और सी बिल्कुल मैचिंग मैचिंग वाला पार्ट हो गया है। डी तो बिल्कुल नहीं होगा, ए तो बिल्कुल नहीं होगा। अब बात आती है बी और सी में से आप कौन से पोर्शन को सेलेक्ट किए होंगे। ओके, तो देखो बच्चे, हाँ यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर कभी ऐसा होता है कि जहाँ पे दो रीजनिंग्स एक साथ मैच कर जाती हैं तो वहाँ पे वहाँ पे दोनों को सही माना जाता है। तो बिल्कुल आप इसके लिए बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा डियर, आपका दो का दोनों ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, either either B or C. Okay, तो अगर कोई बच्चा बी किया होगा वो भी सही मान लिया जाएगा, अगर कोई बच्चा सी किया होगा तो वो भी सही मान लिया जाएगा। ओके डियर, तो बिल्कुल आप इसके लिए टेंशन मत लीजिएगा। मेरे ख्याल से तेरह तक के क्वेश्चंस आपके ज़बरदस्त हो चुके हैं। अब आ जाओ नेक्स्ट वाले पेज पे हम लोग चलते हैं और नेक्स्ट वाले पेज पे चल के हम लोग लेते हैं अब अपना question fourteen, question number fourteen, question number fourteen ये आपकी स्क्रीन पे आ गया डियर, ये है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। चलो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में देखिए डियर कौन सी आकृति आपको बिल्कुल सही लग रही है। अब देखो एक किसी एक को पकड़ लो, इसको पकड़ लेते हैं तो ये यहाँ पे है, फिर यहाँ पे है, ये यहाँ पे है। इसका मतलब अब की बार ये यहाँ पे होगा। देख लो कहाँ है, इसमें तो बिल्कुल नहीं, इसमें तो बिल्कुल नहीं, इसमें तो बिल्कुल नहीं, इसका मतलब फोर्टीन में भी हो जाएगा। ठीक है, तो किसी एक को पकड़ लीजिए, आपका काम हो जाएगा। अब इसमें देखिए ये यहाँ पे था, यहाँ पे था, यहाँ पे था, इसका मतलब अब की बार ये चीज़ हमें यहाँ पे मिलनी चाहिए। देखिए यहाँ पे है, हाँ थोड़ा सा ऊपर कर लीजिए इसको, हाँ यहाँ पे है, ये बिल्कुल नहीं है, क्या यहाँ पे है, हाँ। अब इन तीनों में ऐसा है, तो अब आप एक काम ये करिए, अब इसको पकड़ लीजिए, यहाँ पे था, फिर यहाँ पे आ गया, फिर यहाँ पे, इसका मतलब अब की बार ये यहाँ पे आना चाहिए। तो इसका मतलब, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये भी गलत और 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 जल्दी से बोलो। अब बात आई बी और बी और डी में से, तो बी और डी में से जब आपको सेलेक्ट करना हुआ डियर, तो आप 15 में किसके साथ जाएंगे, जल्दी से बताओ 15 में आप किसके साथ जाएंगे। एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा रॉन्ग हो गया क्या, हाँ देखो चलो जल्दी से फिर से देख लो इसको। देखो पहले आप आ, चलो इन दोनों को पकड़ लो, ये यहाँ पे था, फिर ये यहाँ पे हो गया, यहाँ पे, इसका मतलब अब की बार ये यहाँ पे होना चाहिए डबल डबल मार्क, तो ये पहला तो होगा नहीं। फिर बी सी और डी दोनों मैच कर रहे हैं, चलो अब कोई और ले लो। अब की बार आप ये वाला गोलू ले लो, ये गोलू यहाँ पे था, फिर ये गोलू यहाँ साइड में आ गया, यहाँ पे आ गया, अब की बार यहाँ पे, तो तीनों में वही है। वाह भाई बहुत अच्छे। अब आ जाओ आप इसको पकड़ लो, ये यहाँ पे था, फिर ये बड़ा वाला यहाँ पे आया, फिर यहाँ पे आया, इसका मतलब अब की बार ये यहाँ पे आना चाहिए, यानी सी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट दिख रहा है। ये भी गलत हो गया और ये भी गलत हो गया। ओके डियर, तो 15 में सी। ओके चलो बहुत अच्छे। अब आ जाओ आप 16 में डियर, आ जाओ 16 में आओ, फटाफट से बात कर लेते हैं हम लोग 16 में। हाँ तो 16 में आप क्या कहोगे, जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो भाई। ये भी बहुत ही ईजी है, बहुत ही ईजी है, चलो जल्दी से बताओ 16। अब देखो ध्यान से, ये पहली बात तो ओरिएंटेशन यहाँ की बार ये बीच में पूछा है, तो मेरे ख्याल से आपको थोड़ा सा दिमाग ये लगाना है क्या भाई, यहाँ पे एक तीन, तीन के बाद यहाँ पे कितना होना चाहिए, तीन के बाद यहाँ पे कितना होना चाहिए, पाँच होना चाहिए, तो यहाँ पे भी पाँच है और यहाँ पे, तो ये भी गया और ये भी गया। अब बात आई ए और डी में से, तो यहाँ पे देखो पाँच चार, इसका मतलब यहाँ पे तीन होना चाहिए, तो ये छः वाला चला गया, आ गया आपका डी। ओके, तो यहाँ पे पाँच, यहाँ पे तीन। ओके, तो इस तरीके से दिमाग आपको लगाना है my dear, दिमाग लगाना है। तो दिमाग जिसका चल गया सिलेक्शन उसका हो गया। ओके चलो बहुत अच्छी बात है। अब आइए हम लोग बात करते हैं सत्रह से बीस तक की रीजनिंग में आपको क्या करना है। प्रत्येक प्रश्न में प्रश्न आकृतियों के दो सेट दिए गए हैं, दूसरे सेट में प्रश्न चिन्ह है। प्रश्न के प्रश्न सेट की दो प्रश्न आकृतियों में एक निश्चित संबंध है और इस तरह का संबंध दूसरे सेट के तीसरी तथा चौथी प्रश्न आकृति में भी होना आवश्यक है। उत्तर आकृतियों में से उस आकृति का चयन करें जो प्रश्न चिन्ह को प्रतिस्थापित करे। चलो बहुत अच्छी बात है, आओ देखते हैं। तो देखो बात इसमें यह है कि इसमें और इसमें जो संबंध है वही संबंध इसमें और इसमें होना चाहिए। तो चलो जल्दी से पहले आप अपना दिमाग लगा। हाँ तो डियर मेरे ख्याल से 17 वाले क्वेश्चन में आपने वो रिलेशन बना लिया होगा। अब देखो सबसे पहले क्या करो कि इसको आप पलट दो इधर को, ठीक है, इधर को जैसे आप पलट देते हैं तो देखो उसके बाद क्या करो, जैसे ही आप पलटते हो उसके बाद ये जो बाहर की तरफ खुला हुआ है इसको आप अंदर की तरफ कर दो, ठीक है। पलटने के बाद तो देखो ये मिल गया आपको, और उसके बाद देखो इन ये दोनों जो थे ये दोनों इधर आ गए हैं, तो जो अंदर को थे ये बाहर को हो गए हैं। ऐसा ही आप इसमें कर दो। तो सबसे पहले तो आप इसको ऐसे पलट दो, जब आप इसको पलटी पलटिएगा तो ये ऐसे हो जाएगा। अब इधर आपको तीन मिलेंगे तो एक ऐसा हो जाएगा, एक ऐसा हो जाएगा, एक ऐसा हो जाएगा, और ये दोनों अंदर की तरफ हैं तो ऐसे हो जाएंगे। अब देखो ऐसा कौन सा है, ऐसा कौन सा है, मेरे ख्याल से ऐसा आपको केवल और केवल और केवल कौन सा दिख रहा है, जल्दी से बताओ। सेवनटीन में तो ऐसा केवल आपको बी वाला दिख रहा है, बी वाला दिख रहा है। ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा। यहाँ पे देखिए बिल्कुल मैच कर रहा है। ओके, हाँ, अब आ जाओ आप इसमें एटीन नंबर क्वेश्चन में। एटीन वाले में देखिए यहाँ पे एट बना हुआ है, तो मेरे ख्याल से क्या हुआ इसमें, अब देखो बहुत ध्यान से देखना, एट को थ्री बना दिया है, ठीक है, और सिक्स को टू बना दिया है, सिक्स को टू बना दिया है। अच्छा, तो यहाँ पे सिक्स है और फाइव है, तो ज़रा हमें ये बताओ कि यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा। चलो दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ। तो बहुत ध्यान से अगर आप इसको देखे होंगे डियर, तो आप ये देखिए कि इसमें से ये वाला निकाल दो और ये वाला निकाल दो, तो देखो, और उसके बाद जो आ रहा हो ना उसको ऐसे पलट दो, तो देखो तीन आ गया है यहाँ पे, ये ये चीज़ बन गया। और वैसे इसमें से ये निकाल दो, ये निकाल दो और पलट दो, तो क्या बन गया, दो बन गया। वैसे अब की बार क्या करो, ये निकाल दो और ये निकाल दो और इसको पलट दो, तो क्या बन जाएगा आपका, बन जाएगा पाँच। क्या बन जाएगा आपका, बन जाएगा क्या, पाँच बन जाएगा। क्या बन जाएगा, पाँच बन जाएगा। और इसको जब पलट दोगे तो क्या बनेगा, ये चीज़ निकाल के पलट दोगे तो आपका दो बन जाएगा। यानी कि 52 आपको यहाँ पे मिलना चाहिए डियर, मेरे ख्याल से 52 मिलना चाहिए। आओ देखते हैं। हाँ, वेरी नाइस, वेरी नाइस। हाँ, तो इसमें देखो, अब इसमें 52 पूरा का पूरा नहीं होगा, हाँ इधर का गायब है तो ये वाला नहीं होगा, आपका ए वाला सेक्शन होगा, ठीक है, ए वाला आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, बहुत ही प्यारी, बहुत ही प्यारी रीजनिंग थी। अब की बार तो मज़ा ही आ गया, मतलब मॉक टू में मज़ा ही आ गया भाई, वाओ। चलो आ जाओ 19 नंबर में आ जाओ डियर, 19 नंबर में आ जाओ। अब देखो क्या हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे जो सबसे बाहर वाला था बंदा वो सबसे अंदर चला गया और पलट गया, यहाँ पे देखो। और जो दो नंबर पे था वो क्या हो गया, जो दो नंबर पे था वो एक पे आ गया, है ना, जो दो पे था वो तो दो पे ही रह गया, और जो सबसे अंदर था वो सबसे बाहर आ गया। चलो अब की बार हम लोग भी ऐसा ही कर लेते हैं, जो सबसे अंदर है वो सबसे बाहर बुला लो उसको। सबसे बाहर जब आप इसको बुलाएंगे तो 19 में आपको कौन सा दिख रहा है, 19 में आपको कौन सा दिख रहा है। पहली बात तो ये देखो, बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से, ये जो ये वाला जो पार्ट है फोर, इसमें देखिए पहले तो जो सबसे बाहर है सबसे अंदर भेजो उसको, तो इसको आप सबसे अंदर भेजो, तो हालांकि सब में है, ओके। उसके बाद आप ये करो कि जो दो नंबर पे है उसको बाहर निकालो, जो दो नंबर पे है उसको बाहर निकालो, लेकिन बाहर निकालने के पहले उसको क्या कर लीजिएगा, उसको आप पलट लेंगे। क्या करेंगे, पलट लेंगे। तो ऐसे केस में ये देखो, ये वाला चीज़ आपका बिल्कुल उस तरीके का नहीं है, तो इसको आप गलत काटिए।
इसको भी आप बिल्कुल गलत काटिए, इसको भी आप बिल्कुल गलत काटिए, और जो आपका सबसे सही ऑप्शन है वो आपका हो जाएगा कौन सा, ए वाला ऑप्शन। क्यों? क्योंकि इस चीज़ को आपको क्या करना है, पलटना। देखो ये चीज़ क्या की है, ये चीज़ रोटेट कर गई है। त्रिभुज को देखिएगा, त्रिभुज ऐसा था लेकिन त्रिभुज रोटेट करके आया है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपकी रोटेट करके ही आएगी, तो ये वाला यहाँ पे पहुँच जाएगा। तो ए वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा डियर। ओके, हाँ, अब आ जाओ question number twenty. Question number twenty is one of the best question. चलो ट्वेंटी में बताइए, ट्वेंटी में बताइए कौन सा बिल्कुल करेक्ट आपको दिख रहा है, ट्वेंटी में कौन सा आपको बिल्कुल करेक्ट दिख रहा है। चलो दिमाग लगाओ। हाँ तो डियर ट्वेंटी में मुझे लगता है कि आप लोगों ने बिल्कुल करेक्ट कर लिया होगा, क्योंकि यहाँ पे देखो ये पूरी की पूरी फ्लिप कर जा रही है। ओके, और फ्लिप करने के बाद ये देखो ये नीचे से था ऊपर से हो गया, इसका मतलब ये ऊपर से था तो ये नीचे से होगा, इसका मतलब ये तो कतई होगा नहीं। अब बात आती है ए और डी में से, ए और डी में से, तो मेरे ख्याल से आपने आंसर पा लिया है क्योंकि ये इसके अंदर में एंट्री किया हुआ है, तो आपका डी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके डियर, तो चलो मेरे ख्याल से वन से ट्वेंटी तक आपने बिल्कुल करेक्ट कर लिया है। अब आइए हम लोग बात करते हैं आगे की, और वो है इक्कीस से चौबीस तक। इक्कीस से चौबीस तक में क्या करना है, प्रश्न आकृति के रूप में ज्यामितीय आकृति त्रिभुज, वृत्त, वर्ग, वृत्त के भाग को प्रत्येक प्रश्न में दर्शाया गया है तथा दूसरे भाग को उत्तराकृतियों के रूप में ए, बी, सी और डी के से दर्शाया गया है। नीचे दी गई आकृतियों से ज्यामितीय आकृति को पूर्ण करने वाली आकृति को ज्ञात करें। तो चलो ये बहुत ही सिंपल होता है डियर। आ जाओ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन पे पूरा फोकस करें आप, पूरा फोकस करें। चलिए बताइए कौन सा होगा, कौन सा होगा। तो यहाँ पे देखिए इसको तो आप तुरंत गलत काट देंगे, ओके ओके, और इसको भी तुरंत गलत काट देंगे, देखते ही गलत काट देंगे, ओके। अब बात आती है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में देखिए कौन सा होगा। ट्वेंटी वन में जल्दी से बताइए, जल्दी से। हाँ तो डियर मेरे ख्याल से आपने आंसर को सर्च आउट कर लिया है। देखिए सबसे पहली बात तो ये है डियर कि आप ये बहुत ज़्यादा लंबा है, इसको सबसे पहले आप कैंसिल करिए, ओके, और ये ऊपर ज़्यादा उठा हुआ है, इसको आप कैंसिल करिए। अब बात आती है ए या डी में से, तो देखिए ये चीज़ यहाँ पे, यहाँ पे इस तरीके से है, तो इसका मतलब डी वाला भी आपका तुरंत कैंसिल हो जाएगा। ओके डियर, तो आपका ट्वेंटी वन में आपका आ जाएगा ए ऑप्शन। ओके डियर, हाँ तो ट्वेंटी वन में आपका A option is the correct one. Okay चलो आ जाओ twenty two, twenty two number question, twenty two number question is a very very nice question. चलो जल्दी से बता दो फटाफट। अब देखो इसको देखते ही आप इसको कैंसिल मार दोगे, इसको भी आप कैंसिल ही मार दोगे, और इसको भी आप कैंसिल ही मार दोगे। ओके, तो ए वाला ऑप्शन आपका ट्वेंटी टू में ए बिल्कुल ज़बरदस्त हो जाएगा। ओके बच्चा पार्टी, चलो कम ऑन, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से आ जाओ बच्चा पार्टी, जल्दी से आ जाओ।
और आप हमें बता दो ट्वेंटी थ्री में, ये है आपका ट्वेंटी थ्री, ओके ट्वेंटी थ्री। चलो जल्दी से बताओ। ओके ओके ओके, कौन सा? डी वाला सबसे पहले आपने गलत काटा, बहुत अच्छे बहुत अच्छे। ट्वेंटी थ्री में डी वाला आपने सबसे पहले गलत काटा, ओके हम भी आपका साथ दे रहे हैं बिल्कुल। उसके बाद आप ये कह रहे हो कि भैया इसको भी गलत काट दीजिए, क्यों? क्योंकि ये बहुत ही छोटा है। ओके मैंने इसको भी गलत काट दिया। चलो ये बहुत छोटा है, इसको भी गलत काट दिया और ए वाले ऑप्शन को आपने लॉक कर दिया। ओके तो ट्वेंटी थ्री में ए, बहुत अच्छे। ट्वेंटी फोर में आ जाओ बच्चा पार्टी, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर, चलो बहुत बढ़िया। ट्वेंटी फोर में देखिए क्या हो जाएगा। ओके बहुत बढ़िया, क्या होगा? तो भैया सबसे पहले आप इसको उड़ा दीजिए, बहुत अच्छे। भैया इसको भी उड़ा दीजिए, हाँ ठीक है। भैया इसको भी उड़ा दीजिए। भैया बी वाला ना बिल्कुल सही है यार, इसी को लॉक कर दो। ओके बच्चा पार्टी, तो ट्वेंटी फोर में आपका हो जाएगा बी। ओके हाँ, तो ट्वेंटी फोर तक आपने बहुत ही इंजॉय किया, बहुत ही ज़बरदस्त ढंग से। अब आइए हम लोग बात करते हैं डियर ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी एट तक में क्या करना है। ओके तो जैसा कि पहले हम लोगों ने बात किया था कि भाई आ, कितने तरीके की रीजनिंग्स होती हैं, तो उसमें हमने आपको बताया था कि भैया there are ten type of reasonings. Okay यानी दस तरीके की रीजनिंग होती है और दसों तरीके की रीजनिंग आज चूंकि आपका बहुत ही बढ़िया दिन है, कह लीजिए कैसा दिन है, बहुत ही बढ़िया है कि आज ही आपका मॉक टेस्ट हो रहा है और आज मैंने आपको सारी की सारी रीजनिंग एक साथ करवा दी। ओके चलो बच्चे आ जाओ। प्रत्येक प्रश्न में एक प्रश्न आकृति दर्शाई गई है। ओके तथा उसके बाद ए बी सी और डी से चिन्हित चार उत्तराकृतियां दर्शाई गई हैं। किसी दर्पण को, है ना, किसी दर्पण एक्स वाई के अनुदिश रखे जाने पर प्रश्न आकृति के सही दर्पण प्रतिबिंब को उत्तर आकृति से चुनिए। ओके चलो इसका मतलब ये हुआ डियर, आपको पता है आपको क्या करना है ट्वेंटी फाइव में। ओके आपके सामने ये एक्स और वाई क्या लगा हुआ है, ये आपका दर्पण है और दर्पण में क्या करना होता है आपको बहुत अच्छे से पता है। चलिए अब जैसे ही आप इसको रखेंगे तो ये वाली जो एरो है डियर वो इधर को बन जाएगी, आपको इतना तो आइडिया है। तो इसका मतलब ट्वेंटी फाइव में बिना कुछ कहे हुए, बिना कुछ कहे हुए क्या हो जाएगा, बिल्कुल कैंसिल, बिल्कुल कैंसिल, बिल्कुल कैंसिल, आपका आंसर डी। ओके तो आंसर नंबर डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, यानी ट्वेंटी फाइव में हो जाएगा आपका D. Okay dear, very nice. चलो आ जाओ बच्चे पार्टी, जल्दी से आ जाओ। अब ट्वेंटी सिक्स में हम लोग बात कर लें, ट्वेंटी सिक्स नंबर में हम लोग बात कर लें। ओके आ जाओ।
अब 26 में क्या करना है, 26 में बताइए आप जल्दी से। अब देखो ये ऐसा है तो इसका मतलब ऐसा होगा, ऐसा होगा कि नहीं होगा ये बताइए। इसका मतलब ये दोनों तो तुरंत काट दो, बहुत अच्छे। अब ये इधर है, इधर है तो ये किधर होगा, जल्दी से बोलो, ऐसे होगा कि नहीं? इसका मतलब यहाँ भी ऐसा, यहाँ भी ऐसा, ओके, यहाँ भी ऐसा, यहाँ भी ऐसा। अब ये नीचे को है यार, ये ऊपर को है, इसको गलत काटो तुरंत। 26 में ए हो जाएगा, 26 में ए हो जाएगा। तो देखो कितना आसान था ये पूरा का पूरा रीजनिंग सॉल्व करना। ओके, तो मेरे ख्याल से डियर आप लोगों ने बिल्कुल एंजॉय किया होगा ये सारी की सारी रीजनिंग। अब आ जाइए हम लोग चलते हैं 27 पे। ओके बच्चा party, come on come on come on, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से आ जाओ, जल्दी से आ जाओ। ये है आपका 27। ओके, ए हाँ चलो हमने इसको बड़ा कर दिया। अब आप बिल्कुल से ट्राई करें, 27 ट्राई करिए, 27 ट्राई करिए। हाँ ओके, तो सबसे पहली बात तो ये जो ऐसा है ये आपको ऐसा होना चाहिए, तो ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, सीधे आपको डी दिख गया। तो कभी-कभी क्या होता है डियर कि हम लोग जो होते हैं, हम लोग कैंसिल, कैंसिलेशन मेथड से चीज़ों को बहुत जल्दी से फाइंड आउट कर लेते हैं। यानी कौन सा सही है इसके पीछे ना पड़ के आप इसके पीछे पड़िए कि कौन सा गलत है। ओके बच्चा, हाँ चलो मेरे ख्याल से आपका ये हो गया डियर। अब आ जाओ आप 28 नंबर पे। Okay 28 number, come on जल्दी से, हाँ बोलो। अब ये भाई इस तरीके से निकला हुआ, इसका मतलब फूल इधर से आएगा ही आएगा, जो कुछ भी ऐसे ऐसे हुआ है। तो देखो ये ऐसा है, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत। अब इन दोनों में से सही होगा। अब ये पत्ती इधर को है तो सीधी सी बात है यहाँ पे ये पत्ती इधर को होगी। ओके, इसका मतलब ये भी गलत और डी वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो आप ध्यान से देख लीजिए 28 में डी वाला बिल्कुल आपका सही हो गया। ओके हाँ, तो 28 तक के क्वेश्चंस को डियर आपने बहुत ही अच्छे से एंजॉय किया, मेरे ख्याल से बहुत ही मज़ा आया होगा आपको। आओ बच्चा पार्टी, अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग करते हैं 29 से 32 तक, 29 से 32 तक। ओके चलो, ओके क्या करें कि प्रत्येक प्रश्न में प्रश्न आकृतियों में दर्शाए अनुसार कागज के एक टुकड़े को तह देकर पंच किया गया है तथा ए, बी, सी और डी से चिन्हित चार उत्तर आकृतियां दर्शाई गई हैं। कागज के टुकड़े की तह को खोलने पर वह जिस प्रकार दिखेगा वैसे ही आकृति उत्तर आकृतियों से चुनिए। ओके बिल्कुल, ये इसको कहते हैं डियर आपको कटिंग एंड फोल्डिंग। क्या कहते हैं? Cutting and folding. तो चलो जल्दी से इसको हम लोग फटाफट कर लेते हैं। 29 पहला ही है और पहले में बताइएगा कि क्या होगा। देखो सबसे पहले क्या किया गया कि इस ये त्रिभुज के आकार का पेपर था, ध्यान से समझिएगा। ओके, त्रिभुज के आकार का पेपर था और इस पेपर को क्या किया गया my dear, इस पेपर को इधर से भी मोड़ा गया और इधर से भी मोड़ा गया। उसके बाद इस तरीके से ला करके एक पंच मार दिया गया। जरा अब बताओ, जब इसको आप खोलिएगा, जब आप इसको खोलिएगा तो भैया ये कैसा बन जाएगा? ये ऐसा ही तो बन जाएगा। लेकिन याद रखना कि यहाँ पे जो पंच लगा है वो पंच कैसा हो जाएगा, वो पंच कैसा हो जाएगा, जल्दी से बोलो। वो पंच एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे लग जाएगा कि नहीं? तो ये तो भाई बिल्कुल से नहीं, ये तो बिल्कुल से नहीं, ये तो बिल्कुल से नहीं। आपका बी वाला ऑप्शन डियर बिल्कुल से करेक्ट हो जाएगा। ओके डियर, हाँ चलो अब यही दिमाग आपको कहाँ लगाना है, यही दिमाग आपको थर्टीएथ में लगाना है। चलो जल्दी से बता दो, थर्टीएथ में, थर्टीएथ में आप बताइए my dear, फटाक से बताइए, फटाक से, फटाक से, फटाक से। अब देखो सबसे पहले इसको ऐसे मोड़ा गया, फिर इसको ऐसे मोड़ा गया, ठीक है। ऐसे मोड़ने के बाद फिर इसको ऐसे मोड़ा गया, यानी कितनी बार इसको मोड़ा गया, कितनी बार, एक दो तीन, ओके। उसके बाद यूं कट मारा गया और यूं। अब आप हमें ये बताइए, इसको ध्यान से देखिए, पहले इसको आप ध्यान से देखिए और हमें आप ये बताइए कि थर्टी में आप किसके साथ जाना पसंद करेंगे। तो देखो जब ये खुलेगा तो पहली बात तो ये है भैया कि ये कंप्लीट हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कंप्लीट, ये हो जाएगा कंप्लीट ऐसे। और एक जगह नहीं, एक दो तीन चार, चार जगहों पे ऐसा होना चाहिए। तो एक दो तीन चार कंप्लीट, ये तो होगा नहीं, ये होगा नहीं, ये होगा नहीं। आपका ए वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा डियर। ओके हाँ बिल्कुल, चलो आ जाओ। अब थर्टी वन को बहुत ध्यान से देखिए, थर्टी वन वाली रीजनिंग को बहुत ध्यान से देखिए। ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि पहले आपने इसको ऐसे मोड़ा, ऐसे मोड़ने के बाद ऐसे मोड़ा और फिर से ऐसे मोड़ा, यानी तीन तहों में इसको मोड़ लिया गया है। उसके बाद ये आपको बनाया जा रहा है। तो इसका मतलब देखो, जब इसको तुम खोलोगे तो ये चीज़ यहाँ भी मिलेगी, ऊपर भी मिलेगी और यहाँ भी मिलेगी। इसका मतलब आओ जल्दी से फटाक से हमें बता दो कि इसमें कौन सा सही है। ये देखो, इन चारों में से कौन सा सही है, आप बोलो जल्दी से, जल्दी से बोलो। थर्टी वन में कौन सा सही बोलोगे? तो थर्टी वन में ये बिल्कुल नहीं होगा डियर, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। और जिस हिसाब से काटा गया था वो यहाँ पे, यहाँ पे दो तीन चार, ये चारों चीज़ यहाँ पे दिख रही है। डी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके डियर, हाँ ध्यान से देख लीजिए डी वाला ऑप्शन। अब आ जाइए आप थर्टी टू में, thirty two very nice, come on जल्दी से। थर्टी टू में अब की बार आप करिए, पहले ऐसे मोड़ा गया, फिर ऐसे मोड़ा गया, फिर एक बार मोड़ा गया, थ्री टाइम्स इसको मोड़ा गया। ओके डियर, अब जरा सोचो कि यहाँ पे अगर एक पिन होल बना जाए तो एक दो, ठीक है, ऐसे ही सेम पैटर्न पे, ऐसे ही सेम पैटर्न पे थर्टी टू में आपको कहाँ कहाँ दिखेगा। आपको ये पहली बात तो एक दो तीन चार, एक दो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार चार, इस तरीके का आपको ग्रुप दिखना चाहिए। तो ये तो होगा नहीं, चार चार का ग्रुप होना चाहिए था, ये बीच में हो गया जिसकी वजह से ये कैंसिल हो जाएगा, आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा डियर। तो थर्टी टू में डी। तो मुझे ऐसा लगता है कि इन सारी रीजनिंग्स को भी आपने एंजॉय किया होगा। अब आइए डियर हम लोग बात करते हैं रीजनिंग में थर्टी थ्री से थर्टी सिक्स तक हमें क्या करना है। ओके, देखिए प्रत्येक प्रश्न में एक प्रश्न आकृति दी गई है तथा ए बी सी और डी से चिन्हित चार उत्तर आकृतियाँ दी गई हैं। उत्तर आकृतियों से उस आकृति का चयन करें जिसे प्रश्न आकृति में उपलब्ध कट आउट से बनाया जा सकता है। ओके, चलो इसका मतलब ये हुआ कि आपको ये बताना है डियर कि ये दो तीन चार, इन चारों से मिला करके इसमें से कौन सी रीजनिंग है जो बिल्कुल परफेक्ट बन रही है। चलो थर्टी थ्री में बिल्कुल आपको दिमाग लगाना है बहुत ही अच्छे से। तो चलो देखा जाए कि कौन सा नहीं हो सकता। पहली बात तो, तो देखो ध्यान से, ये वाली जो है वो आपको ए में कहीं दिख रही है। पहली बात तो आप ए में, हाँ यहाँ पे दिख रही है, ये वाली यहाँ पे दिख रही है, ये वाली, इसको तो आप कैंसिल मार दीजिए, ठीक है। उसके बाद इसमें देखिए तो ये वाली रीजनिंग आपको कहीं नहीं मिलेगी, इसका मतलब डी को भी आप कैंसिल मार दीजिए। ध्यान से देखिए, ध्यान से देख लीजिए, अभी डी वाली को भी आप कैंसिल मार सकते हैं क्योंकि ये वाला नहीं मिल रहा है और ये भी नहीं मिल रहा है, तो ये दोनों तो गई काम से। अब थर्टी थ्री में आप बी और सी में से देखिए, अब देखिए यहाँ पे ये कुछ ज़्यादा चौड़ा है इसलिए इसको भी आप कैंसिल कर सकते हैं और इसमें जो करेक्ट आंसर होगा my dear आपका वो हो जाएगा बी, थर्टी थ्री में बी। चलो आ जाओ थर्टी फोर के लिए, थर्टी फोर के लिए बताइए, थर्टी फोर के लिए आप किसके साथ जाना चाहेंगे? तो मेरा तो ये कहना होगा कि भैया थर्टी फोर में आ, पहली बात तो आ, एक दो तीन चार, चार भुजाओं की, इसमें दो नहीं है, इसको काटो, ये तो बिल्कुल तुरंत कट जाएगा। अब इसमें भी एक दो, ये भी काट दो, तो अब इसमें देखो एक दो एक दो तीन, तो डी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ध्यान से देखिएगा, इसमें आपका डी, इसमें आपका डी वाला बिल्कुल सही है। ओके डियर, हाँ डी के साथ आप जा सकते हैं आसानी से। ओके, अब आ जाओ आप थर्टी फाइव नंबर पे my dear, और थर्टी फाइव में आप ज़रा देखिए कि ये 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 चार की चारों किस में आपको मिल रही हैं। तो जल्दी से आप हमें बताइए, जल्दी से आप हमें बताइए कि थर्टी फाइव में आप किसके साथ जाना चाहेंगे।
एक दो त्रिभुज इसमें है, तो भैया दो त्रिभुज तो हमें चाहिए नहीं, कि चाहिए? चाहिए, लेकिन ये वाला थोड़ा लंबा है तो इसको हटाओ। ये वाला पोर्शन हमें इसमें कहीं नहीं, अच्छा यहाँ पे दिख रहा है दो तीन, इसमें तीन त्रिभुज हो गया, इसको भी हटाओ, एक दो तीन चार, इसको भी हटाओ, ये वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो गया। ओके हाँ, क्योंकि देखो ये वाली चीज़ आपको यहाँ पे मिल जा रही है, ये वाली चीज़ आपको यहाँ पे, ये वाली यहाँ पे, और ये वाली चीज़ आपको यहाँ पे मिल जा रही है। ओके, तो इस तरीके से आपका हो जाएगा थर्टी फाइव में ए। ओके चलो अब आ जाओ बच्चा इधर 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 इधर, थर्टी फाइव के बाद थर्टी सिक्स में आ जाओ। Okay this is thirty six. Okay thirty six, हाँ चार है, एक दो तीन चार, इन चारों की मदद से कौन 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 बनेगा। तो आपको मेरे ख्याल से ये बात पता होना चाहिए डियर कि ये तो बिल्कुल नहीं, ये तो बिल्कुल नहीं। ओके हाँ, अब बात आती है ए और बी में से, तो थर्टी सिक्स में आप जा सकते हैं, क्योंकि देखो भाई इसको भी ऐसे जोड़ो ना, ऐसे सबको कैसे, अरे भाई जैसे अभी ये ऐसे होता है, इसको ऐसे काट दो तो एक दो तीन चार, तो ये बन जाएगा बहुत आराम से। ओके तो थर्टी सिक्स में आपका क्या हो जाएगा, थर्टी सिक्स में आप ए के साथ में जा सकते हो, बिल्कुल करेक्ट आंसर। अब आ जाओ डियर, जो सबसे लास्ट टाइप की रीजनिंग आपसे पूछी जाती है और वो क्या है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे अब, कि थर्टी सेवन से फोर्टी तक, थर्टी सेवन से फोर्टी तक क्या करना है। तो प्रत्येक प्रश्न में एक प्रश्न आकृति दी गई है तथा नीचे की ओर ए बी सी और डी से चिन्हित चार उत्तर आकृतियां दी गई हैं। उत्तर आकृतियों से उस आकृति को चुनिए जिसमें प्रश्न आकृति छिपी सन्निहित है। तो कौन सी आकृति में ये प्रश्न आकृति आपकी छिप के बैठी है वो चीज़ हमें निकालना है। तो इसके लिए हम आपको एक सजेशन देंगे, वो सजेशन ये रहता है डियर मेरी तरफ से कि आप इसके ऊपर ना, आप इसके ऊपर जैसे यहाँ पे ये है, ऐसे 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 आप चला दिया करो, इसके ऊपर से क्या चला दिया करो, अपनी पेन चला दोगे तो आपको दिख जाएगा। तो मेरे ख्याल से पहले वाली में सैंतीस में तो आपको बिल्कुल क्लियर दिख रहा है, क्योंकि ये तो हो ही नहीं सकता, ठीक है, पहला वाला तो सवाल ही नहीं उठता, दूसरा वाला भी नहीं हो सकता, तीसरे वाले में ये ऐसे है तो ये भी नहीं, यहाँ पे ऐसे आओगे ऐसे जाओगे ये यहाँ पे, तो पहले वाला तो थर्टी सेवन नंबर में जो है डियर वो थर्टी सेवन में आपका डी बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है डियर। ओके चलो अब आ जाओ थर्टी एट नंबर में। अब जब थर्टी एट नंबर में आप आते हो तो भी आपको दिख रहा है, मेरे ख्याल से आपको दिख रहा है थर्टी एट में डायरेक्ट, क्योंकि आपको ये चीज़ देखना है कि ये कहाँ पे है ऐसा, तो भैया इसमें तो ऐसा है नहीं। अब यहाँ पे, हाँ यहाँ पे देखो ये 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 चीज़ मिल गया ना, तो बी वाला आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ये और ये, ये दोनों ख़त्म, ये दोनों गलत हैं। ओके, तो 38 में मेरे ख्याल से आप कंफर्टेबल फील कर रहे होंगे। अब आ जाइए आप 39 में डियर। ओके, 39, ओके 39 में जैसे आप आते हो, यहाँ पे देखो ये स्वास्तिक का निशान इसको बोला जाता है, ये स्वास्तिक का निशान देखो कहाँ पे है, क्या इसमें कहीं दिख रहा है? बिल्कुल नहीं दिख रहा है। क्या इसमें दिख रहा है? क्या इसमें? हाँ, अब देखो बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से देखना कि क्या 39 में आपको दिख रहा है। हाँ, तो देखो ध्यान से, ए अगर आप देखना चाह रहे हो तो ए ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, ये गया, दिख गया। जबकि इसमें ऐसा नहीं है, इसमें ऐसा नहीं है। तो आप बी के साथ में बिल्कुल आसानी से जा सकते हो my dear, बहुत आसानी से। चलो आ जाओ 40 और इस, इस सेशन का कह लीजिए, या ये जो मॉक टेस्ट हमने आपसे लेने के लिए कहा था, इस मॉक टेस्ट के रीजनिंग पोर्शन का जो रीजनिंग पोर्शन का जो आपका सबसे लास्ट क्वेश्चन है my dear, वो that is forty, fortieth number question. Okay, चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर 40। अब आप हमें ये बताइए कि इसमें से कौन सा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट। ओके, जल्दी से बोल दो, जल्दी से बता दो। 40 में बोलो बोलो बोलो। तो इसमें तो केवल दो ही है, गलत। अब इसमें है तो, लेकिन ये वैसा नहीं है जिस पैटर्न पे यहाँ पे है, इसमें ऐसा होना चाहिए, ऐसा। तो ये, ये, ये क्या ऐसा है? हाँ, ऐसा दिख तो रहा है। क्या यहाँ पे ऐसा है? ये एक दूसरे से कनेक्टेड ही नहीं है। तो देखो इसमें आप दो ऑप्शन है, या तो आप ए या सी, लेकिन इसमें जो सबसे परफेक्ट आंसर आपको दिख रहा है my dear, वो that is A, A is the correct one. Okay, तो मेरे ख्याल से डियर आप लोगों ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से एंजॉय किया होगा इस सेशन को, इस रीजनिंग वाले सेशन को। और मैं ये आशा करता हूँ कि इसके बाद, इसके बाद आपका क्या है, इसके बाद यहाँ पे देखिए ये मैथमेटिक्स वाला पोर्शन है, ये मैथमेटिक्स वाला पोर्शन अब मैं इसके बाद करवाने वाला हूँ। तो पहले तो आपको ये वीडियो मिल जा रही है कि आप, कि आप क्या, कि आप सबसे पहले एंजॉय किए किसको, रीजनिंग वाले पोर्शन को। रीजनिंग के बाद मैं आपके लिए अपलोड करने वाला हूँ हिंदी का पोर्शन। ओके डियर, तो अब इसके बाद आप इंतज़ार करिए हिंदी के पोर्शन के लिए, बैक टू बैक ये भी वीडियो आपके लिए आ रही होगी। ओके डियर, तो ठीक है, मेरे ख्याल से आप जहाँ कहीं भी बिल्कुल स्वस्थ हैं, मस्त हैं और व्यस्त हैं और ऐसे ही बिल्कुल लगे रहिए डियर, मैं भी आपके लिए लगा हूँ, आपको भी लगना पड़ेगा। 101% आपको सिलेक्शन दिला के हम रहेंगे। बिल्कुल आप टेंशन ना लीजिए कि आप दूर हैं, आप कोचिंग नहीं जा सकते हैं, आप, आप बहुत अच्छा कोर्स नहीं ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं डियर। आपको डेली मैं कहा हूँ ना, मैंने बोला है कि डेली मॉर्निंग में आपको वीडियोज़ मिलेंगी तो मिलेंगी, मैंने आपसे वादा कर रखा है। और जो कुछ भी यहाँ पे हो रहा है वो सारा का सारा मैं आप लोगों के लिए प्रोवाइड कराने के लिए तैयार हूँ, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ओके डियर, मेरे ख्याल से ये रीजनिंग वाले पोर्शन को आपने बिल्कुल अच्छे से कवर किया, बहुत ही इंजॉय किया। ओके, मिलते हैं नए लेक्चर में नए वाले सेशन यानी कि मैथमेटिक्स और हिंदी के साथ। तब तक के लिए आप जहाँ कहीं भी बिल्कुल स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। मिलते हैं। Okay dear, okay, love you all, take care, bye bye, जय हिंद। Hello dear students, very welcome back in Desi Kaksha. और आप लोग कैसे हैं डियर? I hope आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे, है ना। तो यार हम लोग कर रहे थे मॉक टेस्ट टू, और मॉक टेस्ट टू में हम लोगों ने फर्स्ट पार्ट कर लिया था और फर्स्ट पार्ट था हम लोग का रीजनिंग वाला। ओके, रीजनिंग हम लोग की कंप्लीट हो चुकी है। उसमें आप लोगों ने सीखा कि कैसे हम लोग रीजनिंग को अटेंड करते हैं और कैसे 40 आउट ऑफ 40 आराम से लाया जा सकता है। उसके बाद हम लोगों ने नेक्स्ट सेशन लिया था हिंदी यानी कि लैंग्वेज का, और उसमें हम लोगों ने चार गद्यांश पढ़े थे और चारों गद्यांश को बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हम लोगों ने क्लियर किया था। ओके, तो आज सबसे लास्ट में हमने मैथमेटिक्स रखा क्योंकि मैथमेटिक्स थोड़ा सा लेंदी था, थोड़ा सा लंबा था, इसलिए मैंने सोचा कि मैथमेटिक्स वाले सेक्शन को हम लोग लास्ट में ही करते हैं। ओके, तो चलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लोग क्या करते हैं कि फटाफट से मैथमेटिक्स के वन बाय वन सारे क्वेश्चंस देख लेते हैं। ओके, कैसे हम लोग फटाफट से क्वेश्चन करेंगे, आइए चलते। तो सबसे पहला क्वेश्चन डियर स्टूडेंट आपकी स्क्रीन पे आ गया है। इस क्वेश्चन को सबसे पहले आप देखिए। ये क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से 7.1 point one into three point eight five upon nine point zero nine का सबसे अच्छा अनुमान कौन सा है? ठीक है, तो यानी कि इसको आपको सॉल्व करना है। तो देखिए ये जो आपका 7.1 है इंटू थ्री पॉइंट एट फाइव अपान में नाइन पॉइंट जीरो नाइन। अब इसको आप क्या करिए डियर, आप इसको इसका निकटतम ले लीजिए, निकटतम वैल्यू ले लीजिए। तो 7.1 को आप 7 लिख सकते हो, 3.8 को आप 4 लिख सकते हो। और ये कैसे लिख सकते हो, क्योंकि ये 8 जो है डियर ये 5 या 5 से ज़्यादा है, तो 5 या 5 से ज़्यादा होने पे क्या करते हैं हम लोग, हम लोग इसमें एक मान के जोड़ देते हैं। तो ये 3 था, 4 हो गया। और ये देखो 5 या 5 से कम है तो हम लोग इसको 0 मान के छोड़ देते हैं, तो इसलिए ये जो हो गया 7 हो गया और ये 4 बन गया। और अपन 9.0, अब 0 क्या है, 5 या 5 से कम है, तो यहाँ पे ये 9 ही रह जाएगा। यानी आपका जो आंसर आएगा डियर, वो आपका आंसर रहेगा 4 इंटू सेवन अपान नाइन। देखो ऐसा कोई ऑप्शन है क्या, तो seven into four upon nine, seven into four upon nine, ये यानी कि ये डी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। ओके डियर, तो चलिए ठीक है, अब आइए सेकंड क्वेश्चन लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन डियर आप देखिए, सेकंड क्वेश्चन क्या है आपका, किसी विद्यालय में 360 विद्यार्थी हैं जिनमें से दो तिहाई लड़कियां हैं और शेष लड़के हैं। लड़कों की संख्या के तीन चौथाई खिलाड़ी हैं, जो खिलाड़ी नहीं हैं उन लड़कों की संख्या बताओ।
अब देखो टोटल कितने हैं, टोटल 360 हैं और 360 में यहाँ पे देखिए दो तिहाई तो लड़कियाँ हैं, पहले दो तिहाई लड़कियाँ निकाल दो, तो दो बटे तीन का मतलब तीन एक तीन और तीन एक तीन दो, यानी एक सौ बीस दूना दो सौ चालीस तो गर्ल्स हैं। कौन है? 240 तो गर्ल्स हैं। अब भैया 360 में से 240 निकाल दो, कितना आया? जीरो दो एक, यानी 120, 120 बॉयज़ हैं, 120 बॉयज़ हैं। अब देखो तीन चौथाई खिलाड़ी हैं, तो भैया 120 का तीन बटे चार खिलाड़ी हैं, तो चार इकन्ने चार, चार तिया बारह, यानी तीस तिया नब्बे तो प्लेयर हैं। कौन है? प्लेयर्स हैं, यानी खिलाड़ी हैं। तो 120 में से जब 90 प्लेयर हो गए तो कितने ऐसे हैं जो खिलाड़ी नहीं हैं? 30। बस यही 30 आपका आंसर आ गया, यही 30 आपका आंसर आ गया। तो जरा देखिए 30 है क्या? हाँ, ए वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, ए वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। ओके, हाँ, तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन भी आपने एंजॉय किया होगा। अब आइए हम लोग लेते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन को देखिए, सोनू के पास 5 दर्जन टाफियां हैं। कितना? 5 दर्जन। अब ये बताओ 5 दर्जन का मतलब क्या होता है? पाँच गुणे बारह यानी कि 60 टॉफियां हैं। उसने इसका एक बटे तीन भाग अमिता को, यानी अमिता को कितना दे दिया? एक बटा तीन, यानी 60 का एक बटा तीन कितना हो जाएगा? 20, यानी कि 20 तो उसने अमिता को दे दिया। उसके बाद अनिल को दो बटा पाँच भाग, फिर अनिल को कितना दे दिया? अनिल को दे दिया 60 का दो बटा पाँच, यानी कितना हो जाएगा? पाँच इक्यानवे पाँच और बारह, यानी कि 24 तो इनको दे दिया अनिल को। उसके बाद और एक बटे बारह भाग हामिदा को दे दिया, हामिदा को कितना दे दिया? एक बटे बारह, यानी साठ का एक बटे बारह, तो कितना हो गया? यहाँ से देखो बारह पंचे यानी कि पाँच, ठीक है। तो सोनू के पास बची टाफियाँ, टाफियों की संख्या बताओ। तो भैया बीस यहाँ पे बांटे, चौबीस यहाँ पे बांटे, तो कितना हो गया? बीस और चौबीस चौवालीस, और चौवालीस और पाँच कितना हो गया? उनचास, फोर्टी नाइन तो इन्होंने बांट दिया, तो बची कितना? साठ में से ग्यारह बची, और क्या कितना बची? ग्यारह। तो ए वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, इसका एक तरीका और था, एक तरीका ये था कि आप क्या करो कि एक में से इन सबको घटा लो जोड़ के, तो एक बटा तीन प्लस दो बटा पाँच प्लस एक बटे बारह, ये करो, एक में से घटाओ, जो आए, ठीक है, जो आए उसको उससे आप पूरा निकाल लीजिए, या जितना भाग बचे उतना साठ का निकाल लीजिए। तो वो भी एक तरीका था, लेकिन वो कोई ख़ास तरीका नहीं था। ये इजी है, ज़्यादा इजी है। ओके डियर, हाँ चलो अब हम लोग आते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये बहुत ही सिंपल है। इसका मान आपको ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है? इसका मान आपको ज्ञात करना है। चलो देखते हैं क्या है। Seventeen point five into three minus twenty one divide by seven minus का थ्री इंटू का ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अब देखिए, जब भी कभी इस तरीके का एक्सप्रेशन आपके सामने आए तो सबसे पहले आप भाग पे जाइएगा, ठीक है, भाग करना है। तो कितना हो गया यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा आपका, यहाँ पे हो जाएगा आपका seventeen point five multiplied by three minus यहाँ पे थ्री कर दीजिए, माइनस का यहाँ थ्री हो जाएगा और इंटू हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। अब जहाँ जहाँ मल्टीप्लाई है ये मल्टीप्लाई निपटा दीजिए। तो तीन पचे पंद्रह और सत्रह और तीन सते इक्कीस एक बाईस और तीन एक अन्य तीन एक दो पाँच, तो ये हो गया आपका कितना फिफ्टी टू पॉइंट फाइव माइनस का थ्री माइनस का, अब ये तीन से इसमें गुणा करिए, तीन पचे पंद्रह, तीन दूनी छः एक सात और तीन इक्यानवे तीन, यानी सैंतीस दशमलव कितना हो गया, ये हो गया सैंतीस दशमलव पाँच। चलो अब ये हो गया आपका, देखो ये माइनस है, ये माइनस है, ये दोनों आपस में जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा बावन दशमलव पाँच माइनस का ये कितना हो जाएगा सैंतीस तीन चालीस दशमलव पाँच। अब चालीस दशमलव पाँच है और ये बावन दशमलव पाँच, इनको घटाओगे तो यहाँ पे जीरो आएगा, यहाँ पे दो आएगा, यहाँ पे एक आएगा, यानी आपका आंसर आएगा बारह दशमलव जीरो। इसी को आप कह सकते हो कितना, बारह। तो ये ए वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके डियर, तो इस टाइप के क्वेश्चंस में हमें एक बात ये ध्यान देनी होती है, इसको हम लोग बॉडमास का रूल भी कहते हैं, भागू जोघा भी कहते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले हम लोग डियर भाग करते हैं, फिर गुणा करते हैं, फिर जोड़ते हैं और फिर सबसे लास्ट में घटाने का काम करते हैं। तो ये बात आपको केवल ध्यान रखनी है, बाकी इसमें कुछ भी नहीं। ओके चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। क्या कह रहा है कि छत्तीस, चौवन और साठ, यानी थर्टी सिक्स, फिफ्टी फोर और सिक्सटी का सबसे छोटा सर्वगुणज और उसके बाद डिवाइड बाई नाइन्टी। तो सीधी सी बात है, आप एक काम करो, छत्तीस का, चौवन का और सिक्सटी का आप इसका एलसीएम ले लो, जो एलसीएम आता है उसको नाइन्टी से आप भाग लगा दो, बाकी कुछ नहीं करना। चलो सबसे पहले दो से काटते हैं, ये हो जाएगा अट्ठारह, ये हो जाएगा सत्ताईस और ये हो जाएगा तीस। फिर दो से काटिए, यहाँ पे हो जाएगा दो नौ, यहाँ पे सत्ताईस और यहाँ पे पंद्रह। चलिए तीन से काट दीजिए, तीन तरीका नौ, तीन नौ सत्ताईस और तीन पच्चीस पंद्रह। फिर से आप तीन से काट दीजिए, तीन इक्यानवे तीन, तीन तरीका नौ और यहाँ पे पाँच। अब देखिए दो दूना चार, तीन बारह, बारह तिया छत्तीस, छत्तीस गुणे पंद्रह कितना हो जाएगा देखिए तो, पंद्रह छक्का नब्बे और पंद्रह तिया पैंतालीस, नौ चौवन, पाँच सौ चालीस। ओके, अब ये आ गया आपका कितना, पाँच सौ चालीस आ गया। अब इसमें आप नब्बे से भाग लगा दीजिए, कितना हो जाएगा, नौ एक नौ, नौ छक्के चौवन, तो आपका आंसर आ जाएगा सिक्स। कितना आ जाएगा डियर, आपका आंसर आ जाएगा सिक्स। ओके, हाँ एक बार देख लीजिए, पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह दूना तीस दूना साठ, छत्तीस अट्ठारह एक सौ अस्सी, अट्ठारह तीन चौवन, हाँ ठीक है, सिक्स आपका आंसर आ जाएगा, यानी कि आपका आंसर सी बिल्कुल करेक्ट है। तो देखिए इसमें करना क्या था, का सबसे छोटा सर्वगुणज, इसका मतलब इन थर्टी सिक्स का और फिफ्टी फोर का और सिक्सटी का आपको क्या ले लेना था, आपको इसका एलसीएम ले लेना था और एलसीएम लेने के बाद जो कुछ है उसको नाइन्टी से भाग लगा देना था, बस केवल इतना काम हम लोगों को करना था। ओके, तो thirty five, forty five number question भी आपका सॉल्व हो चुका है। आइए डियर अब हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे। और हाँ, ये क्वेश्चन भी बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि थर्टी, थर्टी सिक्स और फोर्टी टू के सबसे छोटे सर्वगुणज तथा सबसे बड़े सर्वगुणज का गुणनफल क्या होगा। इसका मतलब ये हो गया डियर, फिर से आपको थर्टी, थर्टी सिक्स और फोर्टी टू का एलसीएम लेना पड़ेगा। चलिए दो से काटिए, पंद्रह, अट्ठारह, इक्कीस, फिर दो से काट दीजिए पंद्रह, नौ, इक्कीस, तीन से काट दीजिए तीन पचे पंद्रह, तीन त्रिका नौ, तीन सते इक्कीस। तो अब इसके आगे तो काटना मुश्किल है, तो ये दो दूना चार, तीन बारह, पंचीस साठ, साठ गुणे सात त्रिक इक्कीस, तो कितना हो जाएगा इक्कीस को छः छः से गुणा करिएगा कितना हो जाएगा, छः करने छः और छः दूना बारह, छः करने छः, छः दूना बारह, यानी बारह सौ साठ ये हो गया, ठीक है। और उसके बाद इसका आप एक बार एलसीएम लिए हैं, अब की बार आप इसका एचसीएफ लीजिए, तो तीस से छत्तीस में भाग लगाइएगा, तीस से करने तीस, यहाँ पे छः, तीस से भाग लगाइएगा, छः पंचे तीस, ये कट गया। फिर यहाँ पे जो है छः से भाग करिएगा और किस में फोर्टी टू में छः सते बयालीस, ये कट गया, यानी कि इसका एच सी एफ कितना आ गया डियर, इसका एच सी एफ आ गया आपका सिक्स। अब इसको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दीजिए, बस यही तो कह रहा था ना सर्वगुणज का गुणनफल। तो छः शून्य शून्य, छः छक्के छत्तीस, छः दूनी बारह, तीन पंद्रह और छः एक के छः एक सात, यानी पचहत्तर सौ साठ, पचहत्तर सौ साठ, यानी कि आपका ए वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके डियर, तो क्वेश्चन बहुत ही आसान था और एक तरीके से ये था कि आपके हर डायमेंशन से आपको ये चेक कर रहा था कि भाई आपका कॉन्सेप्ट कितना स्ट्रांग है। ओके डियर, तो मेरे ख्याल से 46 नंबर क्वेश्चन भी आपका हो चुका और अब चलिए हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके चलो, हाँ, तो क्वेश्चन नंबर 47 सबसे पहले आप इसको ट्राई करिए, फिर हम लोग इसको ट्राई करते हैं। ओके डियर, चलो। हाँ तो डियर मेरे ख्याल से आप लोगों ने इस पर बढ़िया प्रयास किया होगा। आइए अब हम लोग इस पर इसका सॉल्यूशन देखते हैं। ओके, तो ये है आपका डियर क्या, ये है आपका zero point eight three plus seven point five, ये एक्चुअली प्लस नहीं है डियर, यहाँ पे ये डिवाइड है, ये आपका डिवाइड है, अपान में two point three two one minus zero point zero nine eight. Okay, एक काम करो, इन सारे के सारे, इन सारे के सारे डिजिट्स को आप सिंगल डिजिट में लिखिए, सिंगल नंबर में। तो इसको आप लिख सकते हैं डियर 0.8 है ना, इसका निकटतम वैल्यू, डिवाइड बाई 7.5 को आप 8 लिख सकते हो, अपान 2.3 को डियर आप 2 लिख सकते हो, माइनस का 0.098 को आप 0.1 लिख सकते हो। ओके, अब 0.8 डिवाइड बाई 8 ये आ जाएगा आपका 0.1, डिवाइड में आ जाएगा ये 1.9। ओके, अब 0.1 में भाग लगाइए 1.9 से, इसका मतलब यहाँ पे पॉइंट बढ़ेगा, तो ये पॉइंट यहाँ से ख़त्म होगा, जीरो लगाया तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पॉइंट लगा है तो यहाँ पे जीरो बढ़ेगा, फिर यहाँ पे एक जीरो बढ़ाइए और उन्नीस पचे पंचानबे, यहाँ पे पाँच, तो लगभग आपका आंसर जो आएगा डियर वो आएगा जीरो पॉइंट जीरो फाइव। कितना आएगा, जीरो पॉइंट जीरो फाइव। या यहाँ से आप एक काम और ये कर सकते हो कि 19 डिवाइड बाई 1 कर सकते हो, दशमलव लगाया आपने, एक जीरो बढ़ाया, नहीं गया, फिर से एक जीरो लगाया और उन्नीस पचे पंचानवे। ठीक है, तो इस तरीके से भी आपका आंसर जो आएगा वो जीरो पॉइंट जीरो फाइव आएगा। ओके डियर, हाँ, तो मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आपको बिल्कुल समझ में आया होगा। अब चलिए हम लोग लेते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है डियर, ये देखिए 25 माइनस का 5, फिर आपका स्क्वायर ब्रैकेट लग गया है 2, और 2 के बाद आपका है प्लस, प्लस 3, फिर आपका करली 2 माइनस 2 5 माइनस 3, उसके बाद प्लस का 5, फिर करली क्लोज, माइनस का 10, स्क्वायर क्लोज, डिवाइड 4, इतना लंबा है। अब इसको करना है, चलो फटाफट से हम लोग क्या करते हैं, इसको जो यहाँ पे है यहाँ से सॉल्व करना है। यहाँ से इसको देखिए, यहाँ से ये 2 हो जाएगा। ओके, इसका मतलब हम इस इतनी कहानी को ख़त्म करके क्या लिख सकते हैं, इतनी कहानी को ख़त्म करके हम लोग यहाँ पे 2 लिख सकते हैं। उसके बाद बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत ध्यान से देखिएगा, हम ये इन दोनों कहानी को ख़त्म कर सकते हैं और दो दूना चार लिख सकते हैं, लिख दें तो ये हो जाएगा आपका माइनस का 4, क्या हो जाएगा माइनस का चार, ओके। अब देखो माइनस का चार है और प्लस का पाँच है और यहाँ पे प्लस का दो है, तो पाँच और दो सात, और सात में से चार गया, सात में से चार गया क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। यानी ये सब ख़त्म करके हम लोग क्या लिख सकते हैं, ये सब ख़त्म करके हम लोग मल्टीप्लाइड बाई यहाँ लिख सकते हैं थ्री, ओके। हाँ, अब चलो देखो, अब फिर से देखो यहाँ पे तीन त्रिका नौ, ठीक है, तो इसको हम ख़त्म करके यहाँ पे लिख सकते हैं क्या, नौ, ये भी हमने कर दिया। उसके बाद यहाँ पे देखो प्लस दो और माइनस दस, तो नौ दो ग्यारह माइनस दस बराबर एक, यानी ये पूरी कहानी ख़त्म करके हम यहाँ पे लिख सकते हैं एक, क्या लिख सकते हैं, मल्टीप्लाइड बाई एक, और ये यहाँ पे जो लिखा है इसको डिवाइड बाई फोर यहीं पे बना लो, कोई दिक्कत नहीं है। अब इतनी इतनी सी बात अगर हम लोग सॉल्व कर दें तो हमारा आंसर आ जाएगा। चलो कर देते हैं भाई। सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो आपको वन डिवाइड बाई फोर करना पड़ेगा। तो वन डिवाइड बाई फोर कितना आ जाएगा, वन डिवाइड बाई फोर कितना आ जाएगा आप बताइए। ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव माइनस फाइव और फाइव और divide by four, divide by जब फोर आप करिएगा तो यहाँ पे हो जाएगा मल्टीप्लाई, बोलो कितना, यस मल्टीप्लाई आप करोगे जीरो पॉइंट टू फाइव, ओके। और जब इतना कर दिया आपने, अब इसको मल्टीप्लाई करा लो तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस पाँच पंचे पच्चीस और पाँच दूना दस दो बारह दशमलव, ठीक है। और वन पॉइंट टू फाइव जब आप पच्चीस में से घटाओगे डियर तो आपका आएगा, तो आपका आएगा कितना, तेईस दशमलव सात पाँच, ठीक है। हाँ, तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा और ये है आपका ऑप्शन नंबर सी। आपका ऑप्शन नंबर सी जो है यहाँ पे वो बिल्कुल और बिल्कुल करेक्ट आंसर है। ओके डियर, तो मुझे ऐसा लगता है क्वेश्चन नंबर 48 को भी आपने अच्छे से एंजॉय किया होगा। ओके, चलो अब हम लोग लेते हैं अपना क्वेश्चन नेक्स्ट, और that is question number 49। हाँ, 49 पे आइए, और ये क्या कह रहा है कि एक घंटा पैंतालीस मिनट, एक घंटा पैंतालीस मिनट एक दिन का कितना प्रतिशत है। तो भैया इधर है आपका एक घंटा पैंतालीस मिनट और इधर है आपका पूरा का पूरा एक दिन, यानी कि कितना, चौबीस घंटे। ओके, ओके डियर, तो एक घंटा और 45 मिनट, तो पहले आप 45 मिनट को क्या करो, घंटे में बदल लो 60 से भाग करके, तो ये हो जाएगा कितना बताओ जल्दी से, पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह चौके साठ, यानी थ्री बाई फोर आवर्स। तो one plus three by four कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका सेवन बाई फोर। अब देखो सेवन बाई फोर जो है, सेवन बाई फोर को परसेंटेज में बदलना है किसके रिस्पेक्ट में, 24 घंटे के, तो seven by four into twenty four, तो इंटू ट्वेंटी फोर नहीं, ये कैसे होता है, into hundred, into hundred upon twenty four. चलो चार से काट दो, चार से काटोगे ये पच्चीस हो जाएगा, तो पच्चीस चौका सौ, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस छक्का एक सौ पचास और पच्चीस सत्ते एक सौ पचहत्तर, तो एक सौ पचहत्तर बटे चौबीस, ठीक है। तो एक सौ पचहत्तर बटे चौबीस जब आप करोगे तो ये लगभग आपका आ जाएगा, लगभग क्या, seven point two nine one आएगा। ओके डियर, तो ये आपका आ जाएगा seven point two nine one percent, और ये आपका है कौन सा, 291, ये है आपका। ओके, तो आपका हो गया इसमें आंसर नंबर बी, तो बी वाला इसमें आपका करेक्ट हो गया। तो कुल मिला के इसमें आपको कुछ नहीं करना था, एक छोटा सा कैलकुलेशन करना था जिसमें आपको परसेंटेज निकालने थे। ओके डियर, तो मुझे ऐसा लगता है कि ये भी क्वेश्चन आपने बहुत ही अच्छे से सॉल्व कर लिया होगा। ओके, चलो अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ओके डियर, चलो हाँ, ये क्वेश्चन नंबर 50 है और 50 is one of the good question. क्या करना था भाई, तीस तीन सौ का, का माने गुणा पच्चीस प्रतिशत यानी पच्चीस बटे सौ, का यानी कि गुणा बीस प्रतिशत यानी बीस बटे सौ, बस इसको सॉल्व कर दो। एक जीरो यहाँ से, एक जीरो यहाँ से, एक जीरो यहाँ से, एक जीरो यहाँ से, एक यहाँ से, बीस बटे सौ भाई, यहाँ हंड्रेड नहीं, बीस बटे सौ, तो पच्चीस एक अन्य पच्चीस और पच्चीस चौका सौ और चार एक अन्य चार, चार पंचे बीस, तो कितना आ गया, पाँच तिया पंद्रह आ गया, बस पंद्रह ये करेक्ट आंसर हो गया। ओके, पंद्रह करेक्ट हो गया, तो ये आपका डी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके डियर, हाँ, तो आपका क्वेश्चन नंबर 50 तक बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो चुका होगा। अब हम लोग लेंगे क्वेश्चन नंबर 51। ओके चलो, हाँ ये देखो क्या कह रहा है कि एक वस्तु को तीन सौ बावन दशमलव आठ आठ यानी कि तीन सौ बावन रुपये अट्ठासी पैसे में बेचने पर राम को बारह प्रतिशत की हानि हुई, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। ओके डियर, तो चलो देखो कैसे आप इस पे बेस्ट ट्राई करोगे, एक बार आप दिमाग लगाओ फिर हम आपको बताते हैं। ओके हाँ, हाँ तो डियर, इस क्वेश्चन में अगर आप बहुत ध्यान से देख पा रहे हो तो देखिए आपको क्या दिया गया है। आपको दिया गया है विक्रय मूल्य। क्या दिया गया है डियर आपको? विक्रय मूल्य दिया गया है। और विक्रय मूल्य आपको कितना दिया गया है? आपको दिया गया है three fifty two point eight eight. Okay, और आपको दिया गया है परसेंटेज लॉस, यानी कि प्रतिशत हानि दी गई है। वो कितना दी गई है? वो दी गई है आपको बारह प्रतिशत। अब आप हमें बताइए कि वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। तो जानते हो क्रय मूल्य के लिए एक आपका फार्मूला होता है कि भैया क्रय मूल्य बराबर क्या, सौ गुणे विक्रय मूल्य अपान में, अपान में क्या हो जाएगा, अपान में हो जाएगा हंड्रेड माइनस परसेंटेज लॉस या परसेंटेज, इसी को हानि कहते हैं। ओके, हाँ, ओके, बस कुछ करना नहीं है। अब आप इसी फार्मूले पे फटाफट से रख दो। चलो ये हो जाएगा सौ गुणे कितना, तीन सौ बावन दशमलव आठ आठ अपान में क्या हो जाएगा, अपान में सौ माइनस कितना, बारह प्रतिशत। तो चलो इसको कर दो। अब ये जब हंड्रेड से इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा three five two eight eight अपान का हंड्रेड माइनस ट्वेल्व हो जाएगा ये एट्टी एट। अब जब आप इसको भाग करिएगा तो जब आप इसको भाग करिएगा डियर, तो आपको भाग करने पर ये पूरा का पूरा कट के फोर जीरो वन आ जाएगा। या आप ऐसे ही कर लीजिए भाई, ग्यारह से भाग कर लीजिए, ग्यारह तिया कितना होता है तैंतीस, ग्यारह दूना बाईस और जीरो, ग्यारह अठे अट्ठासी और ग्यारह अठे अट्ठासी, फिर आठ से भाग कर लीजिए तो देखिए आठ चौके बत्तीस कट गया, एक जीरो आया और आठ एक अन्य आठ, यानी आपका आ गया चार सौ एक रुपये। और ये चार सौ एक रुपये क्या है डियर, यही है आपका क्रय मूल्य। तो चार सौ एक यानी कि ये आपका सी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। ओके डियर, तो मुझे ऐसा लगता है कि क्वेश्चन नंबर fifty one, fifty one आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। फिफ्टी वन में आपका सी वाला करेक्ट आंसर है। और इस क्वेश्चन को करने के लिए आपने एक फार्मूला सीखा और ये फार्मूला आपके दिमाग में रहना चाहिए डियर कि भैया क्रय मूल्य बराबर क्या होता है, क्रय मूल्य बराबर होता है सौ गुणे विक्रय मूल्य अपान का hundred minus percentage loss. Okay, हाँ चलो अब हम करते हैं question number fifty two. Question number fifty two भाई बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। अब इसको क्या करना है देखो ध्यान से, पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से तीन महीने के लिए कुछ धन निवेश किया गया, कितने मूलधन पर साधारण ब्याज पच्चीस हो जाएगा। तो भाई आपको इतना बात तो कंफर्म होनी चाहिए कि जब इतने सारे डेटाज आपको दिए गए हों my dear, तो आपको मूलधन कैसे निकालना होता है। तो मूलधन का आपके पास फार्मूला होना चाहिए कि भैया मूलधन बराबर होता है सौ गुणे ब्याज बटे क्या, दर गुणे समय। ओके, तो 100 और ब्याज कितना है यहाँ पे देखो जरा, 25, तो 100 गुणे 25 बटे दर कितना है 5% और समय कितना है 3 महीने, 3 महीने का मतलब तीन बटे बारह। और आप जानते हो यार कि जब बटे का बटे हो जाता है यानी अपान का अपान हो जाता है तो ये ऊपर चला जाता है, यानी 3 तो यहीं रह जाएगा, 12 ऊपर चला जाएगा। चलो काटना शुरू करो, 5 से काटिएगा तो ये हो जाएगा 20, 3 से काटिएगा तो ये हो जाएगा 4, तो ये हो गया आपका कितना 20 चौके 80 या 25 चौके 100 और 100 दूना 2000। 100 को 20 से मल्टीप्लाई करोगे, अरे भाई 100 और इंटू ट्वेंटी कितना हो जाएगा, ट्वेंटी थाउजेंड, टू थाउजेंड हो जाएगा। तो यही 2000 आपका आंसर आ जाएगा। ओके, तो ये हो गया आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर। ओके, हाँ, तो 52 में आपको एक फार्मूला फिर से सीखने को मिला और वो फार्मूला है मूलधन का, और वो भी कब मूलधन निकालने का, जब आपको दर यानी कि रेट और टाइम समय दोनों दिया गया हो। तो मूलधन बराबर क्या होता है, मूलधन बराबर आपका होता है डियर 100 गुणे ब्याज अपान में दर गुणे समय। ओके, हाँ, तो 52 नंबर भी आपका बिल्कुल बहुत अच्छे से हो गया। अब हम लोग चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि क्वेश्चन नंबर 53 के। चलो क्वेश्चन नंबर 53, वाह वेरी नाइस क्वेश्चन। वह संख्या जो 1 से 10 तक सभी संख्याओं से विभाज्य होगी, तो इसका मतलब 1 से आप शुरू करिए, 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10। अब इनका आप निकाल लीजिए क्या एलसीएम। तो भैया एलसीएम निकालने के लिए तो यहाँ तक तो आप कोई टेंशन लो ही ना, यहाँ तक, क्योंकि इन सब का जैसे 5 का यहाँ पे 10, 10 में इंक्लूड है, 4 8 में इंक्लूड है, 3 6 और 9 में इंक्लूड है, 2 6 और, तो इस तरीके से आप 6 7 8 9 और 10 का एलसीएम लीजिए। चलिए इसको फैक्टर करिए, 2 से 2 तिया 6, यहाँ पे 7, 2 चौके 8, यहाँ पे 2 9, 2 पंचे, चलो फिर 3 से ले लो, 1 7 4 3 5। फिर अब क्या करिएगा, चलिए एक बार 2 से मार ही दीजिए, 1 7 2 3 5। अब, अब कुछ नहीं करना है, तो 2 तिया छः दूनी आठ, आठ सते छप्पन, छप्पन दूना, छप्पन दूना एक सौ बारह, एक सौ बारह गुणे पंद्रह, एक सौ बारह गुणे पंद्रह कितना हो जाएगा, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह करने पंद्रह तीन अट्ठारह और पंद्रह करने पंद्रह के सोलह, हम्म कुछ तो गड़बड़ है भाई, कुछ तो गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है। एक बार देख लेते हैं फिर से, फिर से देख लेते हैं एक बार। देखो दो से काटा इसको, यहाँ पे तीन आ गया, यहाँ पे तीन आ गया, यहाँ पे सात आ गया, यहाँ पे चार आ गया, यहाँ पे नौ, यहाँ पे पाँच। फिर तीन से काटा, यहाँ पे एक सात चार तीन पाँच, ओके। फिर दो से काट दिया तो एक सात दो तीन पाँच, तो पाँच तिया पंद्रह दूना तीस, तीस सत्ते दो सौ दस, और यहाँ पे ऊपर तीन दूना छः दूना बारह, हाँ भाई गुणा करो तो बारह शून्य शून्य और बारह एक करने बारह के दो और बारह दूना चौबीस एक पच्चीस, हाँ ये आ गया पच्चीस सौ बीस। तो अपना आंसर जो आएगा डियर ट्वेंटी, हाँ ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी यानी पच्चीस सौ बीस आएगा। कितना आएगा? पच्चीस सौ बीस आएगा। तो इस तरीके से फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन में डियर आपका जो करेक्ट आंसर है वो that is C option, और ये है ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी यानी दो हज़ार पाँच सौ बीस। ओके, तो इसमें कुछ करना नहीं था आपको, बेसिकली इसमें आपको कुछ नहीं करना था, केवल आपको एलसीएम निकाल लेना था, बाकी कुछ नहीं। ओके डियर, हाँ तो चलो ठीक है, हम लोग अब लेते हैं कौन सा क्वेश्चन, अब हम लोग लेते हैं अपना question number next, that is fifty four. Okay, fifty four वाले क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिए। आयशा के पास केवल पाँच और दस रुपए के सिक्के हैं, यदि उसके पास सिक्कों की कुल संख्या पच्चीस और एक सौ साठ, हम्म, कुल पच्चीस है और एक सौ साठ रुपये धन है, तो उसके पास पाँच के और दस के कितने सिक्के हैं। तो देखो डियर, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप ये मान लो कि पाँच के सिक्के जो हैं वो आपके पास एक्स हैं और दस के जो सिक्के हैं वो आपके पास कितने हैं, वाई। तो सिक्कों की संख्या क्या हो गई, एक्स प्लस वाई बराबर कितना, पच्चीस हो गई। और रुपए क्या हो गए, रुपए हो जाएंगे पाँच एक्स प्लस दस वाई बराबर एक सौ साठ। ओके, क्योंकि भैया एक्स सिक्के हैं पाँच के तो पाँच एक्स रुपया, और दस रुपए के वाई सिक्के हैं तो दस गुणे वाई बराबर एक सौ साठ। अब क्या करो, इसको इक्वेशन नंबर वन मान लो और इस वाले इक्वेशन में आप पाँच से भाग लगाओ तो x plus two y is equal to कितना हो जाएगा, पाँच तिया पंद्रह और एक तो पाँच दूना दस, यहाँ पे हो जाएगा थर्टी टू। ओके, तो चलो ठीक है, अब क्या करो, दो में से एक को घटा लो, तो यहाँ पे x plus y is equal to twenty five घटा लो, घटाने पे यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस, यहाँ पे माइनस, ये दोनों तो कट गया, तो y is equal to आपका हो गया कितना, सेवन। तो अगर y is equal to seven हो गया तो यहाँ से देखो x is equal to क्या हो जाएगा, x is equal to आपका हो जाएगा पच्चीस में से सात गया अट्ठारह, तो इसका मतलब एक्स यानी कि पाँच रुपए के अट्ठारह सिक्के थे, पाँच रुपए के कितने, अट्ठारह सिक्के थे और दस रुपए के कितने, सात सिक्के थे। देखो ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप ऑप्शन के थ्रू भी जा सकते हो डियर, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, आप ऑप्शन के थ्रू भी जा सकते हो कि भाई आप ऑप्शन ले लो और उस ऑप्शन के स्थान पे आप क्या करो, वैल्यू पुट करके आप आंसर निकाल लो। जैसे अगर इसी में देखते तो अट्ठारह पंचे कितना हो जाता, नब्बे, और दस सत्ते सत्तर, दोनों को जोड़ लेते तो नौ सात सोलह, एक सौ साठ आ जाता, जबकि एक सौ साठ ना इसमें आएगा ना इसमें ना इसमें, ठीक है। तो ऑप्शन से भी आप जा सकते थे और ये है प्रॉपर मेथड लगाने का, ओके। तो इसको कहते हैं linear equation of two variables, यानी कि दो चर राशि वाले समीकरण। थोड़ा सा टफ होता है, लगभग ये मान के चलिए कि एट्थ का और नाइन टेंथ का ये टॉपिक होता है बेसिकली। तो इसीलिए कहते हैं कि भाई नवोदय विद्यालय का आप अगर पेपर देने जा रहे हो तो, तो इतनी आसानी से आप ना लो चीज़ों को, ठीक है। आपको पढ़ना पड़ेगा, भले आप कक्षा पाँच के बच्चे हो, लेकिन आपको सात आठ नौ तक के कॉन्सेप्ट आपको सीखने पड़ेंगे, ठीक है। तो अब देख रहे हो इस मॉडल पेपर में आपका जो है क्या आ गया, कक्षा दस का कॉन्सेप्ट पूछ लिया गया है, ठीक है। तो ठीक है, कोई बात नहीं है, इसीलिए तो हम लोग एडवांस तैयारी करते हैं, ओके। हाँ चलो, तो अब हम लोग क्या करते हैं, अपने क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं, that is question number fifty five, okay. चलो तो भैया क्वेश्चन नंबर फोर्टी फिफ्टी फाइव जो है ये क्या कह रहा है कि एक अध्यापक कक्षा चार के छात्रों को निम्नलिखित कार्य देता है। पहला, पच्चीस टाइल को सभी संभव आयताकार व्यूहों में स्थापित करें, ठीक है। इस कार्य से निम्नलिखित में से कौन सी गणितीय अवधारणाओं को संबोधित किया जा सकता है? क्षेत्रफल को कर सकते हैं, हाँ भाई कर सकते हैं, क्योंकि भाई इसमें टाइल है तो ये ऐसे ही होगी टाइल्स। तो टाइल्स में अगर टाइल्स है तो इसका मतलब इसमें लंबाई होगी और चौड़ाई होगी, ठीक है। तो एक लंबाई होगी, चौड़ाई होगी, तो इससे आप क्षेत्रफल तो निकाल ही सकते हो, हाँ बहुत आराम से निकाल सकते हो। परिमाप, परिमाप भी निकाल सकते हो, क्योंकि भाई क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, ठीक है। और आपका परिमाप क्या होता है, दो ब्रैकेट में लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, तो ये भी आयताकार है तो फिर ये भी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आयतन की बात करें तो आयतन नहीं हो पाएगा, क्योंकि आयतन में क्या होता है डियर, इसमें ऊंचाई भी होता है ना, तो ये आपका नहीं हो पाएगा। इसमें भी आयतन है, ये भी नहीं हो पाएगा, इसमें भी आयतन है, ये भी नहीं हो पाएगा। तो इसमें से आप क्षेत्रफल, गुणनखंड और परिमाप, तीन बातें आप इससे सीख सकते हो, ठीक है। तीन बातें आप सीख सकते हो, कौन कौन सा, एक क्षेत्रफल, एक आपका ये गुणनखंड और तीसरा आपका ये परिमाप। लेकिन अब आयतन जिस जिसमें है वो नहीं, क्योंकि आयतन में क्या होता है, आपका लंबाई, आपका चौड़ाई और आपका ऊंचाई, ये तीनों हो जाता है, ओके। हाँ, तो इसलिए क्या होगा कि आपका जो ये डी वाला ऑप्शन है डियर, डी वाला ऑप्शन आपका मोर करेक्ट हो जाएगा, ओके। हाँ, तो चलो ठीक है, अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग लेते हैं अपना क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्स, क्योंकि फिफ्टी फाइव तो आपको आ गया, ओके। चलो।
हाँ तो डियर आइए अब हम लोग लेते हैं क्वेश्चन नंबर अपना 56 और 56 क्वेश्चन में आप देखिए क्या कह रहा है कि क्या कह रहा है कि एक वर्ग की भुजा 10 सेंटीमीटर है, यदि वर्ग की भुजा दो गुनी कर दी जाए तो नया परिमाप कितने गुना हो जाएगा। ओके, तो सबसे पहले तो आप ये जानिए डियर कि एक वर्ग है, क्या है, एक वर्ग है और इसकी भुजा कितनी है 10, तो ये बताओ कि इसका परिमाप कितना होगा। इसका जो परिमाप होगा डियर वो होगा 10 गुने चार यानी कि 40। ओके, अब ये कह रहा है कि इसकी भुजा को दो गुना कर दिया जाए, यानी ये जो 10 है आप इसको 20 कर दीजिए, अब परिमाप कितना हो जाएगा, 20 गुणे चार हो जाएगा, कितना हो गया 80। तो भाई 40 से 80 कितने गुना है, दो गुना, तो हो जाएगा दो गुना, यानी आपका ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। ओके, तो मेरे ख्याल से आपको 56 नंबर क्वेश्चन में भी काफ़ी मज़ा आया होगा, आपने इसको कर लिया। आइए अब हम लोग करते हैं क्वेश्चन नंबर 57। ओके, बहुत अच्छे, चलो क्वेश्चन नंबर जो 57 है डियर, उसमें आप देखिए कि क्या कह रहा है कि 6 घंटों में सेकेंडों की संख्या निम्नलिखित में से किसकी मिनटों की संख्या के बराबर है। तो 6 घंटे में पहले आप ये बताइए कितना सेकंड होगा। तो एक घंटे में तो भैया होता है 3600 सेकंड, तो 6 घंटे में छः गुणे छत्तीस सौ। ओके, अब बात दिन की आ रही है तो ये बताओ दिन में कितने घंटे, 24, और 24 घंटे में कितने मिनट, 60। तो देख लो कितने दिनों के बराबर हो गया, तो एक जीरो यहाँ से काट दो या एक जीरो यहाँ से, छः इक्यानवे छः, छः चौके चौबीस, चार इक्यानवे चार, चार नवाई छत्तीस यानी कि नब्बे, और छः इक्यानवे छः, पंद्रह छक्का नब्बे, यानी कि आपका आ गया कितना डियर, पंद्रह दिन। ओके, कितना आ गया, पंद्रह दिन, यानी कि आपका ये जो सी वाला ऑप्शन है dear that is quite correct. Okay, ये बिल्कुल सत्य है, पंद्रह वाला क्वेश्चन आपका बिल्कुल सही है। ओके, पंद्रह दिन, यानी सत्तावन में जो आपका सही आंसर है वो है सी। ओके, चलो ठीक है, अब हम लोग लेते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 58। ओहो, 58 बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है डियर, यहाँ पे बहुत ध्यान से देखिएगा क्या करें। दिए गए दंड आरेख में एक फार्म का, एक फार्म का वर्ष 2009 से 2014 तक का गेहूं उत्पादन यानी टन में दर्शाया गया है। विषम वर्षों का कुल उत्पादन सम वर्षों के कुल उत्पादन का कितना गुना है। तो पहले विषम वर्ष देख लो, तो विषम वर्ष आपका कौन कौन सा है, रुकिए हम पेन चेंज कर देते हैं। विषम वर्ष आपका 9 है, 11 है, 13 है। अब इनमें देखिए कितना कितना हुआ, 9 में हुआ है 90, तो यहाँ पे लिखो, पेन चेंज करना पड़ेगा, यहाँ पे नब्बे लिख लो। फिर यहाँ पे देखो ग्यारह में एक सौ पाँच, तो यहाँ पे एक सौ पाँच लिखो। तेरह में देखो पचहत्तर है, पचहत्तर लिखो। इसको जोड़ लो, पाँच पाँच दस, सात नौ सात सोलह एक सत्रह, यहाँ पे हो गया दो सौ सत्तर। ओके, अब सम में देख लो, सम में कितना है दो सौ दस, एक सौ तीस और एक सौ बीस, तो इसको जोड़ लो, एक सौ दस, एक सौ तीस और एक सौ बीस, जीरो तीन दो पाँच एक छः, एक एक तीन हो गया, दो एक तीन, तीन सौ साठ। अब आप ये कह क्या रहे हैं, ये कह रहे हैं कि विषम वर्षों का कुल उत्पादन, तो विषम वर्षों का कुल उत्पादन कितना है दो सौ सत्तर, और सम वर्षों के कुल उत्पादन का कितना गुना है, तो इसका मतलब ये हो गया कि दो सौ सत्तर बटे तीन सौ साठ आप कर दें, कितना आ गया, ये कटा ये कटा, नौ से काटो, नौ त्रिक सत्ताईस और नौ चौके छत्तीस, यानी कि तीन बटे चार। तीन बटा चार का मतलब सीधे आपको पता होना चाहिए डियर कि ये होता है पचहत्तर प्रतिशत। कितना, पचहत्तर प्रतिशत, यानी कि seven point, zero point seven five. कितना आएगा, ये आएगा आपका zero point seven five. Okay, तो क्या इसमें से कोई ऑप्शन आपका मैच कर रहा है? आ, हाँ बिल्कुल मैच कर रहा है, आपका कह रहा है zero point seven five, B वाला ऑप्शन, बी वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। ओके, तो इसमें निकालना क्या था, इसमें आपको ये निकालना था my dear कि ये जो है सम वाला कितने गुना है विषम वालों से, ठीक है, विषम वर्ष का कुल उत्पादन सम वर्ष के कुल उत्पादन का कितना गुना है, तो विषम अपान यानी कि ऑड अपान में इवन कर देना था बस, और कुछ भी नहीं करना था आपको। ओके, हाँ, तो मुझे लगता है क्वेश्चन नंबर 58 भी आपका अपना हो चुका है। अब आइए हम लोग लेते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 59, यानी कि the second last question of this session. Okay, हाँ चलो आ जाओ। क्वेश्चन नंबर 59, एक इंजन के पहिए की परिधि, परिधि क्या, परिधि, परिधि का मतलब क्या होता है, सरकमफेरेंस, जिसको हम लोग टू पाई आर भी कहते हैं, हालांकि अभी उससे मतलब नहीं है। वो है कितना, पंद्रह बटे चार मीटर है, और यह दो सेकंड में चार बार घूमता है। दो सेकंड में चार बार, यानी कि पंद्रह बटे चार मीटर है और ये चार बार घूमता है। इसका मतलब ये हो गया कि दो सेकंड में ये पंद्रह मीटर घूमता है, दो सेकंड में पंद्रह मीटर घूमता है। तो ये बताओ इसकी चाल क्या होगी, तो भैया चाल बराबर क्या होता है, चाल बराबर होता है दूरी बटे दूरी बटे समय। दूरी कितना, पंद्रह मीटर, और समय कितना, दो सेकंड। इसका मतलब ये हो गया सात, चलो इसको ऐसे ही रहने दो, पंद्रह बटा दो क्या, पंद्रह बटे दो मीटर पंद्रह बटे दो मीटर पर सेकेंड। अच्छा ये बताओ, ये इसमें आपको देना है उत्तर किलोमीटर प्रति घंटा में, तो इतना तो आपको पता है कि पंद्रह बटे दो मीटर पर सेकेंड होता है। इसको किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए अट्ठारह बटे पाँच से गुणा करते हैं। चलो चलो पाँच एक करने पाँच, पाँच तिया पंद्रह, तो अट्ठारह तिया, और उसके बाद दो एक करने दो, दो नवा, तो नौ त्रिक सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा। आपका आंसर आ जाएगा कितना, सत्ताईस किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखो कौन सा, हाँ ए वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है डियर, ए वाला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। तो मेरे ख्याल से my dear students आप सारे जन बहुत ही एंजॉय किए होंगे इस पूरे के पूरे सेशन को। ओके, अब चलिए इस सेशन का हम लोग लास्ट और सबसे लास्ट क्वेश्चन लेते हैं। वो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका। ओके, तो चलिए सबसे पहले आप अपना बेस्ट ट्राई करिए, फिर हम आपको ये क्वेश्चन बताते हैं। और ये बिल्कुल पिछले जैसा है, बिल्कुल पिछले जैसा। ओके, तो सबसे पहले आप ट्राई करो, उसके बाद हम आपको बताते हैं। ओके बच्चा, चलो। हाँ तो ये जो सबसे लास्ट क्वेश्चन है वो आइए अब हम आपको बता ही देते हैं। चलिए, साइकिल के पहिए का व्यास, पेन चेंज कर लें, चलो, कि पहिए का व्यास 21 सेंटीमीटर कितना है, 21 सेंटीमीटर। ओके, एक साइकिल सवार बहत्तर, यहाँ पे एक्चुअली किलोमीटर होना चाहिए, ठीक है, बहत्तर किलोमीटर, बहत्तर दशमलव छः किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से किसी दूरी को 150 मिनट में तय करता है, तो बताइए कि यात्रा के दौरान पहिए को कितने चक्कर लगाने पड़े। वाह क्या बात है। सबसे पहले आप ये करिए, ये सेंटीमीटर में है ना, तो एक काम करो सारा का सारा डेटा आप सेंटीमीटर में ही कर लो। तो अगर पहिए का व्यास 21 सेंटीमीटर है डियर, तो आप ये बताइए कि इसकी रेडियस यानी त्रिज्या कितनी होगी। तो आप ये कहोगे भैया इसकी त्रिज्या होगी इक्कीस बटा दो, हम कहा अच्छा ठीक है। फिर आप हमें ये बताओ कि एक चक्कर में ये कितना दूर जाएगा, तो एक चक्कर में टू पाई आर जाता है, जहाँ पे होता है टू पाई का मतलब होता है बाईस बटे सात और आर का मतलब होता है इक्कीस बटा दो, ठीक है। हाँ तो चलो सात एक अन्य सात, सात त्रिके इक्कीस और दो एक अन्य दो, दो से कट गया, तो ये हो गया आपका 66 सेंटीमीटर, ये हो गया एक चक्कर का हिसाब किताब। अब ये क्या कह रहा है कि ये जो है 72.6 किलोमीटर प्रति घंटा, तो इसका मतलब इसको मीटर पर सेकंड में बदलो पहले, तो इसको करो पाँच बटे अट्ठारह से गुणा, ठीक है। तो जैसे ही आप करोगे इसको सबसे पहले आप छः से काटो, और इस दशमलव को हटाओ, इस दशमलव को यहाँ से हटा दो, इस दशमलव को यहाँ से हटा दो, इस दशमलव को जैसे ही आप हटाओगे नीचे आपको एक जीरो बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है, बढ़ा दिया। अब आप इसको छः से काटो तो छः त्रिके अट्ठारह, छः इक्यानवे छः, छः दूनी बारह, छः इक्यानवे छः, फिर पाँच इक्यानवे पाँच, पाँच छः का तीस, ठीक है, यानी दो सौ इक्कीस बटे छः और दो सौ इक्कीस बटे जब आप छः करोगे डियर तो आपको मिलेगा कितना, चलो इसको ऐसे ही रहने दो, दो नहीं सॉरी एक सौ इक्कीस बटे छः, एक सौ इक्कीस बटे छः, तो आपको कितना मिलेगा, जो कुछ भी मिलेगा आप इसको ऐसे रहने दीजिए, एक सौ इक्कीस बटे छः मीटर पर सेकेंड, ठीक है, ये आ गया। अब आप एक काम ये करो कि 150 मिनट को भी सेकंड में बदल लो। 150 मिनट को सेकंड में जब बदलोगे तो 150 गुणे साठ करोगे, 150 गुणे साठ, तो ये कितना हो जाएगा, ये आ जाएगा आपका 9000। अब इतने से आप क्या करो ना, इतने से आप इसमें गुणा कर दो तो आपको दूरी पता चल जाएगी। तो 121 बटे छः गुणे नौ हज़ार, ठीक है। तो आप क्या करो, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो छः से काटो तो ये हो जाएगा यहाँ पे 150, पंद्रह छक्का पंद्रह, तो डबल जीरो, तो ये हो गया 121 गुणे पंद्रह सौ, ठीक है। और एक चक्कर में ये कितना जा रहा है, छाछठ, छाछठ से भाग कर दो, आपको चक्करों की संख्या। लेकिन एक, एक बात याद रखिएगा डियर, एक बात ये रखिएगा कि ये सेंटीमीटर है, इसको मीटर में बदलने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको इसको भी मीटर में बदलना पड़ेगा। तो कुल मिला के हिसाब किताब आपका ये हुआ 121 गुणे पंद्रह सौ, जो कुछ भी आए आप उसको भाग करेंगे कितने से, सिक्स सिक्स डबल जीरो से, ठीक है। तो ये आपका बन के आएगा कितना, ये आपका बन के जो आएगा डियर वो आएगा सत्ताईस पाँच ट्रिपल जीरो, कितना, सत्ताईस पाँच ट्रिपल जीरो। ये बात समझ में आई? हाँ, तो ये आपका आंसर हुआ बिल्कुल और बिल्कुल करेक्ट वाला। ओके, तो रुक जाओ, सीधे से आपको क्या करना है, सीधे से मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, उस बात को आप फॉलो करिए और उस बात को जब आप फॉलो करेंगे तो आपका आंसर डायरेक्ट मिल जाएगा। वो मतलब ये है कि भैया आपका ये पहिया है और ये पहिया टू पाई आर दूरी तय करेगा और जितने मिनट लगे हैं तो दूरी बराबर होता है समय गुणे चाल। तो समय को आप स्पीड से गुणा करके जो कुछ भी आए उसको टू पाई आर से भाग कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। तो इसमें जो करेक्ट आंसर आ रहा है डियर, वो आ रहा है आपका बी। आप हमें पूरा का पूरा प्रोसीजर बिल्कुल करेक्ट करेक्ट सॉल्व करके आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सएप करें। ओके, हाँ, तो चलो ठीक है, इस नंबर पे आप हमें व्हाट्सएप करें। हम देखते हैं कि कितने बच्चे हमें इस नंबर पे करेक्ट आंसर और अपने नाम के साथ, ओके, आप जिस भी स्टेट से बिलोंग कर रहे हो आप ज़रूर इस नंबर पे हमें इस सॉल्यूशन को भेजें। ओके, हाँ, तो ठीक है बच्चा पार्टी, मेरे ख्याल से आपने इस सेशन को एंजॉय किया होगा और बहुत ही अच्छे से आपने ये सारा का सारा काम किया। ओके, तो चलो ठीक है, अब हम लोग मिलते हैं अब नए वाले, अब जो नया वाला टेस्ट होगा डियर, वो आपका नया वाला टेस्ट अब की बार रखा जा रहा है फिर से संडे को। तो आप संडे का इंतज़ार करिए, उसके बीच में जितनी भी वीडियोस आती हैं आप उसको एंजॉय करते रहिए। हर संडे टू संडे ऐसे ही आपके टेस्ट होते रहेंगे, ऐसे ही हम आपको वीडियोस प्रोवाइड कराते रहेंगे और ऐसे ही आपकी तैयारी बहुत ही ज़बरदस्त चलती रहेगी। तो चलो ठीक है डियर, आप जहाँ कहीं भी बिल्कुल स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और ऐसे ही धमाकेदार तैयारी करते रहिए। हम आपसे ऐसे ही बातें करते रहेंगे। ओके डियर, चलो ठीक है, love you, take care, bye bye, see you, जय हिंद। ओ dear students, very welcome back in Desi Kaksha. और आप लोग कैसे हैं डियर? I hope आप लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे, है ना। तो यार कल हम लोगों ने पहला सेशन कर लिया था। ओके डियर, फर्स्ट सेशन यानी रीजनिंग वाला सेशन हम लोगों ने कर लिया था। अब हम लोग आज चल रहे हैं डियर हिंदी वाले सेशन को लेने। और हिंदी वाले सेशन में जैसा कि आप सारे लोगों को पता है डियर कि हिंदी वाले सेशन में क्या होता है। हिंदी वाले सेशन में 61 टू 80 यानी 20 क्वेश्चंस हमको दिए जाते हैं और उन 20 क्वेश्चंस में हमारे पास चार गद्यांश आते हैं, यानी फोर पैसेजेस आते हैं और उन पैसेजेस को पढ़ के हमें आंसर देना होता है। तो चलिए सबसे पहले सबसे पहले गद्यांश को हम लोग पढ़ते हैं और इसका आंसर देने की कोशिश करते हैं। ओके, चलो बातचीत करते समय हमें बहुत ध्यान से पढ़िएगा। बातचीत करते समय हमें शब्दों के चयन पर विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि सम्मानजनक शब्द व्यक्ति को उदात्त एवं महान बनाते हैं। ओके, बातचीत को सुगम एवं प्रभावशाली बनाने के लिए सदैव प्रचलित भाषा का ही प्रयोग करना चाहिए। अत्यंत साहित्यिक एवं क्लिष्ट भाषा के प्रयोग से कहीं ऐसा ना हो कि हमारा व्यक्तित्व चोट खा जाए। बातचीत में केवल विचारों का ही आदान प्रदान नहीं होता, बल्कि व्यक्तित्व का भी आदान प्रदान होता है। ओके, अतः शिक्षक वर्ग को शब्दों का चयन सोच समझ कर करना चाहिए। शिक्षक वास्तव में एक अच्छा अभिनेता होता है जो अपने व्यक्तित्व, शैली, बोलचाल और हाव भाव से विद्यार्थियों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करता है और उन पर अपनी छाप छोड़ता है। ओके डियर, तो मेरे ख्याल से आप लोगों ने इसको बहुत ही मन लगा के इस पूरे के पूरे गद्यांश को पढ़ा होगा। आओ फटाफट से अब हम लोग क्या करते हैं डियर, इसके आंसर्स को देने की कोशिश करते हैं। ओके चलो, सबसे पहला क्वेश्चन आपके लिए है डियर, शिक्षक होता है राजनेता, साहित्यकार, कवि या अभिनेता। तो आपको इसमें बताया गया है कि क्या होता है, अभिनेता होता है। क्या होता है? अभिनेता। ओके डियर, चलो अब ये क्वेश्चन जब आपने कर लिया तो आ जाओ फटाफट से डियर बच्चा पार्टी, हम लोग लेते हैं अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जो है डियर वो आपके लिए, वो आपके लिए ये रहा। ये थोड़ा बड़ा कर देते हैं इसको। ओके चलो question number 62 dear, question number 62, बातचीत में किस प्रकार की भाषा का प्रयोग करना चाहिए? बातचीत में किस प्रकार की भाषा का प्रयोग करना चाहिए? तो बातचीत में प्रचलित भाषा का प्रयोग करना चाहिए। कैसी भाषा का? प्रचलित भाषा का प्रयोग। ओके बच्चा, हाँ चलो क्वेश्चन नंबर 63, गद्यांश में प्रयुक्त शब्द शिक्षक का पर्यायवाची शब्द है। तो भाई शिक्षक का पर्यायवाची क्या होता है? शिक्षक का पर्यायवाची गुरु होता है। क्या होता है डियर? गुरु होता है। ओके चलो अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 64 पे। क्वेश्चन नंबर 64 क्या करा है कि बातचीत में, बातचीत में आदान प्रदान होता है केवल विचारों का, केवल भाषा का, केवल व्यक्तित्व का, विचारों एवं व्यक्तित्व का। तो इसमें आपका सही आंसर है डियर विचारों एवं व्यक्तित्व का। ओके, यानी कि डी वाला ऑप्शन इसमें आपका बिल्कुल करेक्ट है। ओके डियर, चलो आ जाओ यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 65 और इस तरीके का क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। क्या कह रहा है कि उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक क्या होगा डियर? तो शीर्षक के लिए क्या होगा, यहाँ पे जो पूरा का पूरा गद्यांश आपको पढ़ाया गया, आपको बताया गया, वो सारा का सारा गद्यांश इस बात पर निर्भर था कि भाई शब्दों का चयन कैसे करना चाहिए। ओके डियर, तो आपका जो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे वो होगा शब्दों का चयन। ओके, तो मेरे ख्याल से जितने भी बच्चे रहे होंगे, जितने भी स्टूडेंट हैं, वो सारे के सारे स्टूडेंट इस गद्यांश को बहुत ही अच्छे से एंजॉय किए होंगे और उनको ये आइडिया आ गया होगा कि भाई कैसे गद्यांश को पढ़ते हैं और गद्यांश को पढ़ने के बाद उनका आंसर कैसे निकालते हैं। ओके बच्चा, चलो जल्दी से आ जाओ, अब हम लोग सेकंड वाले गद्यांश की तरफ बढ़ते हैं। ओके देखो गद्यांश नंबर सेकंड जो है, दूसरा गद्यांश है, वो हमें क्या सीख देगा, आओ चलो देखते हैं। चलो, मनुष्य को चाहिए कि संतुलित रहकर अति के मार्गों का त्याग कर मध्यम मार्ग को अपनाए।
अपने सामर्थ्य की पहचान कर उसकी सीमाओं के अंदर जीवन बिताना एक कठिन कला है। सामान्य मनुष्य अपने अहम के वशीभूत होकर अपना मूल्यांकन अधिक कर बैठता है और इसी के फलस्वरूप वह उन कार्यों में हाथ लगा देता है जो उसकी शक्ति में नहीं है। इसीलिए सामर्थ्य से इसीलिए सामर्थ्य से अधिक व्यय करने वालों के लिए कहा जाता है कि तेते पांव पसारिए जेती लंबी शौर। उन्हीं के लिए कहा गया है कि अपने सामर्थ्य को विचार कर उसके अनुरूप कार्य करना और व्यर्थ के दिखावे में स्वयं को न भुला देना एक कठिन साधना है। साधना तो अवश्य है, पर सबके लिए यही मार्ग अनुकरणीय है। ओके डियर, तो इस वाले गद्यांश में आपको क्या सिखाया गया है my dear? इस वाले गद्यांश में आपको ये सिखाया गया है कि इंसान को कैसे, है ना, कैसे रहना चाहिए, कैसे अपने सामर्थ्य का प्रयोग करना चाहिए। ओके, तो चलिए देखते हैं इसके क्वेश्चंस किस तरह के क्वेश्चंस हमसे करते हैं। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन जो है, अति का मार्ग क्या होता है? तो अति का मार्ग क्या होता है? अति का मार्ग असंतुलित मार्ग होता है, संतुलित मार्ग होता है, अमर्यादित मार्ग होता है या मध्यम मार्ग होता है। तो अति का मार्ग आपका अमर्यादित मार्ग होता है। क्या मार्ग होता है? कैसा? अमर्यादित मार्ग होता है, यानी कि इस पर जाने से केवल अमर्यादित, यानी कि ये कह लीजिए आपकी इस पे जाने से केवल बदनामी होती है बच्चे। ओके, हाँ, आ जाओ क्वेश्चन नंबर 67, कठिन कला क्या है? तो इस गद्यांश में जो कठिन कला है डियर, वो आपको ये बताया गया है कि सामर्थ्य की सीमा में जीवन बिताना एक कठिन कला है। ओके, तो आपका इसमें आंसर जो होगा डियर, वो आपका आंसर हो जाएगा सी, कि सामर्थ्य की सीमा में जीवन बिताना क्या है, एक कठिन कला है। ओके, चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर 68, गद्यांश में प्रयुक्त शब्द अहम का विलोम शब्द क्या होगा? तो अहम का जो विलोम होता है डियर, वो होता है महत्वहीन। क्या होता है? महत्वहीन। ये चीज़ आप जान लीजिए अभी से और इसको अपने दिमाग में बैठा लीजिए। तेते पाँव पसारिए जेती लंबी शौर का आशय क्या है? तो इसका होता है इसकी सामर्थ्य के अनुसार। क्या होता है इसका डियर? इसका होता है आपका कि सामर्थ्य के अनुसार कार्य करना। क्या होता है? सामर्थ्य के अनुसार कार्य करना। ओके, हाँ, अब आ जाओ जो लास्ट है, फिर से इसमें क्या पूछ रहा है कि भैया प्रयुक्त गद्यांश का शीर्षक क्या होगा? तो बहुत ही बढ़िया, ये शीर्षक वाली जो बात होती है डियर ना, शीर्षक का मतलब ये होता है, बहुत सारे बच्चे ऐसा सोचते हैं कि भैया इसका शीर्षक कैसे निकालें, क्या होगा इसका शीर्षक। तो शीर्षक का मतलब सीधे से ये होता है कि उस गद्यांश में जिस चीज़ के बारे में बात करी गई है डियर, आप उसी को शीर्षक बनाते हो। जैसे इस वाले गद्यांश में किसके बारे में बात की गई है, इस वाले गद्यांश में सामर्थ्य से अधिक व्यय अब देखो यहाँ पे आय के अनुसार व्यय या दिखावे में जीवन बिताना, सामर्थ्य से अधिक व्यय करना या सामर्थ्य के अनुसार कार्य करना। तो बिल्कुल मुझे ऐसा लगता है कि इस वाले गद्यांश में आपसे यही बात की गई है कि भैया सामर्थ्य के अनुसार ही कार्य करें। ओके, हाँ, तो जब क्योंकि भाई सामर्थ्य के अनुसार कार्य करने के लिए इसलिए कहा गया क्योंकि भाई बार बार वो बता रहा है कि अति क्या है, अति नहीं करनी चाहिए, या जेती, इसमें उन्होंने एक, एक आ, उसका भी यूज़ किया है, क्या कहते हैं, एक दोहे टाइप का भी यूज़ किया है कि क्या करें कि तेते पाँव पसारिए जेती। तो इसका इन सारी चीज़ों का मतलब यही है डियर कि आप वही काम करें, यानी सामर्थ्य के अनुसार ही कार्य करें। ओके, तो मुझे लगता है कि ये दो गद्यांश आपको बिल्कुल समझ में आए होंगे और आपने बहुत अच्छे से इसको एंजॉय किया होगा। चलो डियर, अब हम लोग लेते हैं अपना गद्यांश नंबर थर्ड। ओके, चलो अब गद्यांश नंबर थर्ड को सबसे पहले आप पढ़ा जाए। ओके, चलो, किसी तालाब में एक बातूनी कछुआ रहता था। उसी तालाब के किनारे दो हंस भी रहते थे। वे तीनों आपस में मित्र थे। एक बार गर्मी के मौसम में तालाब का पानी सूखने के कारण हंस दूसरे तालाब पर उड़कर जाने के लिए तैयार हो गए। कछुआ भी तैयार था, लेकिन उसे ले जाने की समस्या थी। कछुए ने उपाय बताया कि दोनों हंस अपनी चोंच में एक लकड़ी के एक लकड़ी के सिरों को पकड़ लेंगे और वह उसी लकड़ी को अपने मुंह से पकड़ लेगा, जिससे तीनों मित्र एक साथ एक ही तालाब पर रहेंगे। हंसों ने कहा कि उपाय तो अच्छा है, लेकिन लेकिन बातूनी होने के कारण तुम रास्ते में बात ना करने लगना, नहीं तो तुम नीचे गिरकर मर जाओगे। कछुए ने कहा कि वह मूर्ख नहीं है, वह अपने पैर पर स्वयं कुल्हाड़ी क्यों मारेगा। योजना अनुसार वे उड़ गए। रास्ते में कुछ लोगों की बात सुनकर कछुआ बोल पड़ा और नीचे गिरकर अपनी जान खो बैठा। अब देखिए, हमें भी हमें कभी भी फालतू बातों में ना पड़कर अपने लक्ष्य की तरफ ही ध्यान देना चाहिए। ओके, बिल्कुल। तो ये जो कहानी थी डियर कछुए और दो हंस की, ये मुझे लगता है आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। और चलो फटाफट से देखते हैं कि भाई इसका इसका आंसर क्या क्या होगा, इसने कैसे कैसे क्वेश्चन पूछ रखे हैं। चलो, तीन मित्र कौन कौन से थे? तो दो हंस व एक कछुआ। तो भाई सीधी सी बात है, हमें तो आंसर मिल गया, दो हंस था और एक कछुआ था। ओके, हाँ, आगे आओ। अगला क्वेश्चन आपसे है क्वेश्चन नंबर 72, किसे दूसरे तालाब में जाने में समस्या थी? तो कछुए को। किसको थी? कछुए को। तीसरी बात, तालाब सूख गया क्योंकि बहुत गर्मी थी, बहुत गर्मी थी इसीलिए सूख गया। और क्या, अब आ जाओ इधर, गद्यांश में प्रयुक्त शब्द तालाब का पर्यायवाची क्या होगा? तो तालाब का क्या होता है? पुष्कर होता है। क्या होता है? पुष्कर। पुष्कर मीन्स तालाब होता है। ओके बच्चा, चलो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव, अपने पैर पर स्वयं कुल्हाड़ी मारने का अर्थ क्या है? अपना नुकसान स्वयं करना, अपना फायदा करना, अपना कार्य स्वयं करना, स्वयं तो इसका होता है अपना नुकसान स्वयं करना। ओके, अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने का मतलब होता है अपना नुकसान स्वयं करना। अब देखिए, मैं आपको कुछ ऐसी बातें बता रहा हूँ जिसको आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है। देखिए, गद्यांश जब कभी भी आप पढ़ें तो बहुत ही शांत मय ढंग से पढ़ें, अपने दिमाग में बहुत सारी बातों को एक साथ ना रन कराएं, ठीक है, क्योंकि जितनी जितनी आसानी से और जितनी अच्छे तरीके से आप किसी गद्यांश को पढ़ेंगे उसका आंसर आप उतनी ही आसानी से दे पाएंगे। ओके, तो चलो हम लोग लेते हैं अपनी अगली कहानी यानी अगला गद्यांश। चलो गद्यांश नंबर फोर। गद्यांश नंबर फोर बहुत ही प्यारी कहानी है डियर, इसको आप पढ़ेंगे तो आपको मजा भी आएगा। चलो, एक दिन तेनालीराम ने देखा कि उसके घर के आसपास कुछ चोर घूम रहे हैं। वह उनका इरादा समझ गया। उसने चारों ओर सुनाते हुए, अब सुनो ध्यान से, यहाँ से ध्यान से सुनना। उसने चारों ओर सुनाते हुए अपनी पत्नी से कहा, देखो आजकल चोरों का बड़ा जोर है, अपने पास रुपया पैसा और जो कीमती सामान है उसे एक बड़े संदूक में भर दो, मैं उसे बाग के कुएं में छिपा दूंगा। चोरों ने यह सुना तो बड़े प्रसन्न हुए। तेनालीराम ने एक संदूक लेकर उसमें ईंट पत्थर भरे और उसने घर से और उसने घर से लगे बगीचे में बने कुएं में वह संदूक डाल दिया। रात होने पर चोर कुएं पर गए, लेकिन किसी की भी कुएं में घुसने की हिम्मत नहीं हुई। उन्होंने एक उपाय सोचा। वे तीन बाल्टियां ले आए और कुएं से पानी निकालने लगे। रात भर वे पानी निकालते रहे। सवेरा होने पर पकड़े जाने के डर से चोर वहां से भागने लगे। ओके, अब आगे आइए। तभी तेनालीराम वहां आ पहुंचा और चोरों से बोला, भैया मेरा धन्यवाद तो लेते जाओ, तुम लोगों ने रात भर मेरे बगीचे में पानी दिया है। <laughs> आप समझ गए, मतलब कितना उसने उसको बेवकूफ़ बनाया ना। तो बहुत ही मज़ेदार ये कहानी है। और चलिए अब हम लोग इसके आंसर के बारे में सोचते हैं। तेनालीराम के घर के आसपास कौन घूम रहे थे? कौन घूम रहे थे? चोर घूम रहे थे। ओके, चलो सेकंड, तेनालीराम ने संदूक में क्या भरा? ईंट पत्थर भरे, ईंट पत्थर भरे। ओके, चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर 78, तेनालीराम ने रुपए, पैसे और कीमती सामान कहाँ रखा? भैया उसको तो उसने घर में ही रखा है। अब कुछ लोग ये कहेंगे कि उसको कुएं में रख दिया, नहीं, कुएं में या संदूक में नहीं रखा, वो तो घर में ही रखा था। संदूक में तो उसने ईंटें पत्थर डाल दिए थे और उसको ले जाके कुएं में डाला था। हाँ, तो इस बात से कंफ्यूज मत होइएगा। चलिए आ जाइए 79, संदूक निकालने के लिए चोरों ने क्या किया? कुएं में घुस गए? नहीं भाई, कुएं में नहीं घुसे थे। सवेरा होने का इंतजार करने लगे? बिल्कुल नहीं। कुएं से पानी निकालने लगे? बिल्कुल, कुएं से पानी निकालने लगे। ओके, हाँ, अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर 80, गद्यांश में प्रयुक्त शब्द सवेरा का विलोम क्या होगा? तो भाई सवेरा का विलोम क्या होता है? संध्या होती है। क्या होता है? संध्या होती है। भोर बिल्कुल नहीं होता है, दिन बिल्कुल नहीं होता है, रात्रि नहीं होता है। ओके, तो मेरे ख्याल से बच्चा पार्टी आपने गद्यांश को बहुत ही अच्छे से एंजॉय किया होगा और आपको ये सारी कहानियाँ सुन के ना बड़ी मज़ा भी आई होगी। ओके डियर, तो चलिए ठीक है, अब ये गद्यांश वाला पार्ट आपका ख़त्म हुआ। तो मैं ये चाहता हूँ कि आप ऐसे ही अपनी तैयारी बहुत ही ज़बरदस्त करते रहें, वीडियो को रेगुलर फॉलो करते रहें। देखिए आपके लिए डेली वीडियोस पढ़ रही हैं, उन सारी वीडियोस को आप फॉलो करते रहिए। गद्यांश जा रहा है तो आप गद्यांश को पढ़िए, रीजनिंग जा रही है तो आप रीजनिंग को पढ़िए, मैथमेटिक्स का पोर्शन अगर आपके लिए कराया गया तो आप मैथमेटिक्स वाले पोर्शन को करिए। बिल्कुल ऐसे ही मस्ती मस्ती में हमारी पढ़ाई कंप्लीट हो जाएगी, हमारी तैयारी पूरी हो जाएगी और आपका सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। ओके डियर, तो ठीक है बच्चा पार्टी, आप जहाँ कहीं भी बिल्कुल स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और ऐसे ही ऐसे ही पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं नए लेक्चर में कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए love you, take care, bye bye, जय हिंद।